कभी कभी होसले को ये समझ नहीं आता कि उसे अपनी हदे पार नहीं करनी चाहिए तब खौफ समझ जाता है कि उसके आने का वक्त आ गया है कि शेर को पकड़ने के लिए शिकारी जाहिए एक आत्मी है सब चुप चुपके डर डर के नहीं जामने से वार करना होगा जो भी रास्ते में आयो से काट दालेंगे आ रहा हो मैं शेर को पकड़ने के लिए शेर को पकड़ने के लिए शिकारी चाहिए सिनेमा की पॉपिलर स्टार किड्स विसे एक है जानवी कपूर जिन्होंने धड़क से डेब्यू किया और अब वो बी टाउन की पॉपिलर स्टार किड्स नहीं बलकि एक अक्ट्रेस बन रही है बवाल, मिली, रूही और गुडलग जेरी जैसी फिल्में करने के बाद जानवी अब तेलिगू सिनेमा में कदम रखने जा रही है बॉलिवुड की ये खूबसूरत हिरोईन जानवी कपूर आज 6 मार्च को अपना 27 वा बिर्थडे सेलिबरेट कर रही है पहले तो साउथ सूपरस्टार राम चरन की फिल्म RC-16 में उनका नाम आ रहा था और इसी के साथ उन्होंने एक खूबसूरत पोस्टर भी शेयर किया था वहीं अब साउथ सूपरस्टार जूनियर NTR की अपकमिंग मास एक्शन फिल्म देवरा पार्ट वन से उनका एक नया पोस्टर रिलीज हुआ है देवरा के मेकर्ज ने पोस्टर जारी कर अक्ट्रेस को बर्थडे विशिस दी है फिल्म देवरा पार्ट वन से आये सामने जानवी कपूर के न्यू पोस्टर में वो एकदम देसी छोरी के लुक में नजर आ रही है उनके चेरे पर एक मीठी सी मुस्कान है और वो अपनी खूबसूरत आखों से सामने देख रही है देवरा के मेकर्ज रिवा सुधा आर्ट्स ने उन्हें बर्थडे विश करते हुए लिखा है जिससे की ये कन्फर्म हो जाता है कि जानवी देवरा में थंगम नाम की एक लड़की का किरदार निभाएंगी जानवी की ये पहली तेलगु फिल्म साउथ सूपर जूनियर एंटियार के साथ पहले तो एप्रिल में रिलीज होने वाली थी लेकिन अब इसकी डेट को आगे खिसका के अक्टूबर तक कर दिया है एक इंटर्वी में जानवी ने बताया कि देवरा से जुड़ी याद में उन्हें किस बात का सबसे ज़ादा पच्चतावा रहेगा क्योंकि उन्हें तेलुबू बोलनी नहीं आती थी इसलिए उन्हें फिल्म की शूटिंग में काफी दिक्कत होती थी लेकिन देवरा की जो टीम थी जो कास्ट एंड क्रू थी उसने जानवी की बहुत मदद की उन्हें इस बात का पच्चतावा है कि उन्हें अपने जड़ों के साथ जुड़े रहना चाहिए था फिल्म देवरा की कहानी क्या होगी? फिल्म देवरा में समुद्री रोटेरों की कहानी दिखाई जाएगी वो समुद्र में हर जहाज को लूट कर उसका सारा सोना ले जाते थे और एक ऐसे ही जहाज को लूटने आएंगे जिसका मालिक देवरा होगा फिल्म में लाल समुद्र की कहानी दिखाई जाएगी इसमें बताया जाएगा कि लाल समुद्र में चूरियां कैसे हुआ करती थी लाल समुद्र एक्चुल में हिंद महासागर एशिया और अफ्रीका के बीच में पड़ता है और जमीनी तोर पर यही एशिया को अफ्रीका से अलग करता है फिल्म की कहानी में समुद्र एक महतुफपून भूमी का निभाएगा विशेश रूप से समुद्री माफिया को दिखाते हुए पानी के अंदर शांदार लड़ाई और समुद्र से संबंदित द्रिश्यों का संकेत दिया गया है जो हॉलिवूड फिल्मों से इंस्पायर लगता है फिल्म की टीम लेटेस में हाइदराबाद के शमशाद बाद के एक हार्ड डिजाइन सेट समुद्र के तट पर शूटिंग कर रही है समुद्र तट सेट को फेमस आर्ट डारेक्टर साबू सिर्ल द्वारा डिजाइन किया गया है ये देखने में इतना अच्छा है कि ये एक रियल समुद्र तट जैसा दिखता है डिटेलिंग पे फोकस किया गया है पानी जब समुद्री तट से तकराता है और जो बहाव से फवारा उठता है उसको बहुत अच्छे से डिजाइन किया गया है इतना ही नहीं सेट की रियालिटी को बढ़ाने के लिए समुद्री रेत का भी इस्तमाल किया गया है और साथ ही साथ करनाटक में मिलने वाले कुछ युनीक चटानों को भी इस सेट में इंकलूट किया गया है तो दोस्तों आप कितना इंतिजार कर रहे हैं देवरा के लिए हमें कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर बताएं और देखते रहे हमारे चैनल बॉलिग्राद स्टूडियोज कभी कभी होसले को यह समझ नहीं आता कि उसे अपनी हदे पार नहीं करनी चाहिए इस दर्याने मचलियों से ज्यादा खून और हंजर देखे हैं शायद इसी लिए इसे लाल समंदर कहते डेवरा जिसे पहले एंटियार 30 कहा जा रहा था इस फिल्म से जब एंटियार का पर्स्ट लुक सामने आया जिसमें कि वो समंदर के बीचों बीच हाथ में एक बड़ा सा हथियार लिए खड़े हैं तब उनमें नहीं ट्रिपलार के भीम की ज़र दिखाई थी देवरा में उनका किरदार एक हार ना मानने वाले और किसी से ना ड़नने वाले इंसान का है और ऐसा ही कुछ भीम का भी किरदार था और अगर उनकी इन दोनों किरदारों के ड्रेस्टिंग स्टाईल के बारे में बात की जाएना तो वो काफी हद तक सिमिलर है या फिर एक जैसी है ये भी हम कह सकते हैं उसके बाद भीम को हमने शियर से लड़ते वें देखा था और डेबरा में हम अन्टीयार को जान्वरों से लड़ते वें देखेंगे क्यूंकि ये पर मैं एक हिड़न आइलाइन की कहानी पर बनी हु Our ऐसे आइलाइंस बना अलग-अलग तरह की जान्वर तो वोते ही है तक समयर है और कुमराओ भीम की तरह हम देवरा को भी पसंद करने वाले हैं इसके साथ ही जुनिर NTR ने आज तक कई पर्मों में काम किया है और वो अपनी पर्टनेस की वज़ा से काफी पॉपुलर रहे हैं अब उनकी लेडस फर्म ट्रिपल आर के लिए उन्होंने एक स्पे जाकि वोकाउट रुटिन की बात की जाए तो वो रोज चाल घंटे जिम में बिताते हैं और स्टुक डाइट पॉलो करते हैं साथ ही उन्होंने अपने पैंस को फुटनेस टिक देते वी कहा कि क्योंकि उस फर्म में उनका किरदार एक फिसकली स्टॉंग क्यारेक्टर था यानिकि बहुत ही स्टॉंग अंसान था और अब पर से देवरा के लिए उन्होंने बजन कम किया है और हम उनके पर्स लूग पोस्टर में यह देख सकते हैं वो हेल्दी पूट खना बहुत ही प शेयर करें फाइनली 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 फाम देवरा के फैंस को खुश खबरी मिल गई है कब से पोस्ट पन हो चुकी जुनियर एंटियार की देवरा के रिलीस डीट अनौंस नकी हो रही थी जो कि अब जाकर हो चकी है और फाइनली फाम आईगी 10 अक्टूबर 2014 को मतलब क पर देवरा के कारेंट अब आक्टर रामचरन के फिर्म गेमचेंजर और बॉलवड अक्टर अक्टूबर को फिर से फोड़ा सब्सोचना पड़ेगा अब जैसे गेमचेंजर भी अक्टूबर में आने वाली थी पर देवरा के अनौंस्मेंट के बाद गेमचेंजर के मेकर प्लान बदल सकते हैं और अक्षे की पर्म स्काइपोर्स तो 2 अक्टूबर को आने वाली है तो बीच में गाब जादा नहीं है अब एक बग ऐसा था जहां पांच अपरेल को देवरा आने वाली थी और देवरा के अनॉंस्मेंट पहले होने के बावजुत भी अक्षे कुमार की बड़े मिया छोटे मिया दस अपरेल को लाई जारे थी और क्लैश क्या जा रहा था पर अब देवरा की वज़ज़ से स्काइपोर्स को पबलम है देवरा एक मास मसाला अक्षन पर है और स्काइपोर्स एक पैक्रियोटिक परम है जो इंडिन एरफोर्स और एयर स्ट्रा आई दे रहा है एक तो इस परम के अर्मस सब ही अक्षन सिक्वेंस तर्ण से एंटिया रे खुद ही परफॉर्म किया है बिना बॉडी डपल के तो ये एक प्लस पॉइंट हो गया दूसरी बात ही है कि इसके अंडर वाटर एक्षन सेक्वेंस में मिना फूज लेवल पर वी की टिक्मलोजी से इसके अंडर वाटर सीन्स शूट किया गये थे उसकी बात पर में अप्वा मैं ये एक और एक्जाम्पल है अंडर वाटर हेवी वीएक्स का वैसे ब्रैट मिनिच ये अप्वा मैं के वीएक्स सुपरवाईजर है जो अब देवरा के साथ है तो अप्वा मैं उच्शार में होता है वैसा सब कुछ पहली बार इंडियन स्नेमा में भी होने वाला है इसके साथ का एंटी आड ने अंडर वाटर अक्शन स्रीक्वंस के लिए इसकुत मुंबई के एक श्विमिंट्वेन से ट्रेणिंग ली और अंडर वाटर अक्शन और अ हाइलाइटिंग पॉइंट होंगे तो जिस तरह से अफतार ने क्रियेटिव स्टोडी टेलिंग और एडवास्ट नौजी के जर ये सारी बाउन्डरी स्टोड़ी थी उसे तरह देवरा भी कर सकती है अब इसे लिए वो एक ना एक दिसे बिलिट फिल्म बन चुकी है और वो क पाने निया सूपरस्टार जूनिर एंटियार के अपकमिक पंप देवरा की नई रिलीस डेट अनाउंस कर दी गई है रिलीस डेट है 10 अक्टूबर 2014 यानी की दशेरा सीजन और उसके बाप अजुद में देवरा की मेकर्स के दिमाग में कुछ और भी चल रहा है मतलब अग जिसी के जरिये वो तीन चीज़ों को ब्रेक लगा जाते हैं जिसमें दो चीज़ें कर गई पोइंस पिना उनके कर्यार में वर्क नहीं होई है फर्स्ट इस पोस्ट SSR मुवी सिंड्रोम SSR मतलब की SS राजा मॉली अब राजा मॉली के फिल्म करने के बाद दी यूज़वली उन आक्टर्स को फ्लॉक कर सामना करना पड़ता है इसमें पहला एक्जाम्पल है प्रभार जिन्होंने बाहु वली के पाद भी फ्लॉक सामना किया था साभू राजेश्यां कमारे सामने है पर रामचलन जो की ट्रिपल र में नज़र आये थे और ट्रिपल र के बाद उनकी फिल्म आचारा रिलीस होई थी भी बॉक्स ओफस पर बुड़ी तरस दिपड़ गई हाँ पर फिल्म फ्लॉक होने के बाद की विजन्सी हो सकते है पर आसा नज़र आया कि राजामोली के साथ काम करने के तुरंट बाद आक्टर्स की फिल्मे पेल होती है इसलिए उसे पोस्ट SSR मुगी सिंड्रॉम कहा गया है अब एंटियार पे ट्रपल आ के बाद दूसरी पर अंडिया पर्म देवरा कर रहे हैं तो देवरा के थुरू वो इस पोस्ट SSR सिंड्रॉम को सस्ताबिक होना नहीं दिना चाहते हैं सकेंडली देवरा में बाप बेटे दोनों का रूल निभाएंगे एंटियार अब आज पादर सन टू रिलेशनशिप पर बनी कई पर्मे सूपर इपल है जैसे कि शारू खान की जवान रडमी कपूर की आनिमर प्रभास की पावु बली पर एंटियार के गेस में बाप अबरिश रही है तो कुछ फ्लॉप भी रही है तमया वस्तावाया जैसी कुछ पल में है तो अब ये भी दिखना है कि देवरा इस दर्शेवी पर ब्लॉकबस्टर होती है या पर नहीं पैसे ये वो अश्वा करना चाहते है कि ये फॉल्म ब्लॉकबस्टर हो जाए पैसे इस तरह से एंटीयार फैंस को रिष्ट कर चुके थे कि देवरा से जोड़ी किसी भी अपडेट के लिए फैंस बार बार ना पूछे क्योंकि हर टीम वेंबर पर बगड़ा प्रशन है उससे ये तो साफ है कि वो देवरा को हर अंगल से पर्ट बना चाहते हैं उन्होंने य बहुत जरूरी है उनके लिए तो आपको या लगता है ये पर्म क्या कमाल करने वाली है हमें कॉमेंट्स में जरूर बताएं काती वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें स्वागत है बॉलिग्राथ स्टूरियोस में और मैं हूँ अनुश कातिया आगी पान इडिया सूपरस्टार जूनिर एंटियार अपनी अगली पान इडिया फिल्म देवरा को लेकर तो अज़र चौबिस के समर वेकेशन पर हाज़र होने बाले हैं पर एंटियार और फितारक के लिए एक टेस्ट है जो निदेना पड़ेगा अब यह कैसा टेस्ट होगा यह टेस्ट होगा फिल्म के आक्षन लेवल का और उसके जज़ होंगे हम जी हाँ दोस्तों जो डिसाइड करेंगे कि वो देवरा में पास होते हैं नहीं फेल होते हैं क्या सूपर से भी उपर होते हैं अब टेलेगो इंडास्ट्री एक धासु फिल्म में 2023 खतम होते होते रिलीज होई जिसका नाम है सलार जिसने बेंचमार्क सेट किया है अक्षन की दुनिया में सलार को उसके अक्षन के लिए अप टू दू मार्क रिमार्क्स मिले हैं मतलब एलिवेशन सीन्स को इलेक्ट्रिफाइंग रिस्पॉंस मिला क्लाइमिक्स सीन्स में सब लोग डू भी गए जो की सीटी मार क्लाइमिक्स था और जिन scenes की वज़ा से film को एस certificate मिला था वैसे कई सारे scenes इसमें थे तो action के मामने में सलार सबसे बढ़ी या निती ऐसे में देवरा जो 24 में आने वाली है पहले film है तेलगू की तो इसके लिए test है कि इसका action कैसा हुआ फ़र जब सलार से बढ़ा होगा या नहीं क्योंकि पैन गया film है और action जबर्दसना हो दोस्तो यह नहीं चल पाएगा अब देवरा के action sequence के लिए बहुत बढ़िया तैयारी की है इनोंने बलकि इस film के action director ने ये कहा है कि film के कुछ fighting scenes ऐसे होंगे जो आपको climax वाली feeling देंगे फिर्म के hero NTR और villain chef अली खान के बीच दो ऐसे तगड़े action sequence होंगे जो इस film के settling points कहला जाएंगे दोस्तो और underwater एक sequence shoot के अगया है दोस्तो वहां भी fight होने वाली है और वहां NTR ने किसी more interval कस्तमाल नहीं किया है तो दोस्तो देवरा तो टेस्ट के लिए तयार लगती है जैसे director को उर्तला सिवा ये तेलगो इंडास्टी का एक popular नाम है पर उनकी last film पर ज्यादा focus हो रहा है जिसका नाम आचा रहे है जो super flop रहे थी चिरण जीवी और राम चिरण की जोड़ी होने के बावजूद भी ऐसे में NTR जैसे बड़े स्टार ने उन पर विश्वास क्यों दिखाए है ये सवाल भी सब के मन में है जाहिर है कि कोई भी actor ने देखेगा कि फिल्म का director कौन है क्योंकि वो जैसे director करेगा क्योंकि वो जैसे direct करेगा फिल्म वैसे ही आगे बढ़ेगी क्योंकि NTR ने ये सही देखा है दोस्तो अब इसका simple सा reason है कि कोई तला सिवा के साथ NTR ने पहले भी काम किया हुआ जनता कैरश नाम के फिल्म में जो कि बढ़िया चली थी दस नहीं सौ अबार सोचेंगे कोई भी काम करने से पहले तो दोस्तों जाद अटेंशन लेने की जरुरत नहीं है NTR है मतला फिल्म को अच्छा response मिलने के पूरी-पूरी उमीद है तान इंडिया स्टार जुनियर एंटिया जुन्हें प्यार से सब लोग तारग पुलाते हैं उनकी अपकमिंग फिल्म देवराथ 2024 की मोस्त आंटिसिपटेट फिल्मों में से एक है जो समर सीजन पर रुलीस होनी वाली है और तारग के इस प्रजेक्ट के हर एक एलिमेंट से लिएकर रुलीस दस्ट मेकर्स बहुत जादा अलट है तू जलती ना हो क्योंकि यह तारग का प्रजेक्ट है रैसे यह पर पांच रीजन की वजह से मोस्त अंटिसिपेटेटेट कुल कहलाई जाती है जिसमें पहला है बॉलीवुड अक्टरिस जानवी कपूर का डेब्यूट सकेंड है तैवली खान का अंटरकॉनस बनना तीसरा जबद्दस, वीशवर्टी, च्वाथा, अनुरुद रभीचंदर का माजिकल म्योज़एक्ट और डाक्टर पुरतला शिवा और NTR का सबस्क्तूर क्या प्राइक्टॉनस बहुत लोग यह सुच रही है कि जानवी की तो लोटरी निकल आई है कि उन्हें NTR के साथ काम करने का मौका मिला है वैसे ये बात तो जानवी कपूर को पता है कि उनकी लोट्री निकल आई है पर ये मौका पहले उन्हीं नहीं मिलने वाला था यहां एस पर्म के लिए पहले आल्या भट के बारे में भी सोचा जा रहा था जो कि NTR के साथ प्रपल आर्बे भी काम कर चुकी है साथी रश्मिका मंदाना, शद्धा कपूर और मिनार थाको का नाम भी था था पर आखिर में ये मौका जानवी कपूर को मिला वैसे शद्धा, आल्या, रश्मिका, मिनार तालेंट के मामले पिल्कुर पीछे नहीं है पर अगर लाइंगवच की बात करें तो वहां पर ये चारोना पीछे नहीं रहती है क्योंकि ये तील्कु भाषा बोसक्ति है वैसे जानवी को तिन्कु आती पर प्र्पु पता नहीं है उनके किसम तरे कैसे चमक उठ़े है वैसे अगला पॉइंट है सैपली खान का अधी पूरुष पे नतर आये थे बलन के तौर पर वैसे दीवरा में उन्हें कास्च करने से पहले आक्टर विक्रम और विजय सितुपती इन्हें भी ओपर दिया गया था पर इन दोनों ने डेर्ट के कारण इसे मना कर दिया अब विजय सितुपती के नाम तो आने ही वाला था क्योंकि फिर्म जवान के बाद वो और अपक्तर पक्संद आने लगे है सब तो विजय से विलन के फिर्म को जर्वाद होती है वैसे फिर्म का म्योजब भी देख रहा सो ब्लॉगबॉस्टर बनाने वेना बहुत बड़ा रोल प्ले करने वाला है क्योंकि जितनी भी फिल्मे आम देख रहा है ना फिर चाहे वो बॉलिवॉड की हो साउट फिल्म में हो पैन अडिया फिल्म में हो म्यूजबूर कर देता है जवान पठान आनिमल लिवो सालार ये इसी के एक्जामपल्स है क्योंकि Scenes और BGM इसका एक्जबर्दस पॉर्मिलेशन फिल्म का आंटिसेबिशन बढ़ा देता है तो ऐसे में अनरुद चैसे प्रॉमस से कम गोतर को हायर करना पाइदे मन रहे तो देखते हैं कि जिन विजल्ट की वजह से ये आंटिसेपरेट फिल्म बन चुकी है वो बॉक्स ओपस पर इतना कमाल दिखा पाती है अलाल आपको क्या लगता है हमें कॉमेंट्स में जरूर बखाएं साथी वीडियो अच्छी लगी होते पान इंडिया स्टार जूनियर एंटियार की अपकमिंग फिल्म देवरा अमेरिकन पैंडेसी सीरीज गेम ओफ थ्रोंस को भी पीछे छोड़ सकती है तो एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट अगर हम कहते तो आपको हैरानी होगी ना अब गेम ओफ थ्रोंस इतनी यूनिक और अमेसिंग क्यू थी उसके पीछे क्या रीजन्स थे एक तो था दसलिमाजिक क्वालिटी ओफ सीरीज अलॉंग विट अपिक स्केल और उसकी कहानी आपको एक अलगी दुनिया में लेकर जाती है जहां पर आपको रूखने का मन करत है जहां पर आप इमोशनल इंवेस्टमेंट कर देते हूं सकेंडली क्यारक्टर कॉंपलेक्सिटी इस एक फ्रैक्टर है उस करेक्टर को लेकर आगे क्या होता है उसे कैसे डेवलब किया गया है यह जानने की एक एक साइटमेंट बन जाती है प्लॉट मे आने वाले धेर सा है सकते है कि इस से इंडिन उडियन्स आपटे है और अगर हर एक पॉइंट पर देवरा गेम आफ थ्रोंस की सक्षीफफुल प्उइन के लेवल की या पर एक लवल उपर की होगी ना तो यह कहना गलत नहीं होगा कि ऐत वाधकर साबित होगी पर यह तो हमें तब पर पर रतना वेलू जूर चुके है और उनका यह यकीन है कि देवरा सिनमाटोग्राफिक के तौर पर दी ओडियन्स को काफ़ी प्रसंद आ सकती है इस फाइट सिंग को लेकर और कई सारे दमदार सीक्वेंस को लेकर वो काफ़ी कॉन्परेंट है इसमें कभी सारे ऐसे सिन दिखाए जाएंगे जिसकी सिनमाटोग्राफिक काबल तारीफ होने वाली है उसमें से एक और चीज़ यह है कि फिल्म का एक अंडर वोटर सीक्वेंस भी शूट किया गया है जिसमें जाहिर सी बात है कि हमें जुने एंटियार नजर आएंगे और अगर टीम खुद से इतावा करें तो ऐसा ओडियंस ने पहले नहीं देखा होगा इसका मतलब यह एक स्पेशल पॉइंट होगा इस फिल्म का वैसे इस वोटर सीक्वेंस को हैदराबाद में शूट किया गया है यह आपको हम बता देंगे वैसे इस फिल्में चुनिर एंटियार के साथ सब बॉलवुड अक्ट्रिस जानभी कपूर और सैप अली खान भी नजर आने वाले और सैप अली खान इसमें हमें वलन के तौर पर दिखाए देंगे महीं एंटियार डबल क्यारक्टर्स में हमें नजर आएंगे प्रभास के फिल्म सालर में, सालर उस देवा क spinsने के बाद एक और ऩे मारी मुलखात होगी और यह देवा बनेगे जूनिर एंटियार जिनके फिल्म देवरा में उन्हें प्यार से देवा बुलाया जाएगा वैसे पान इंडियर स्टार जुनिया एंडियार की अपकमिन फिल्म देवरा बहुत स्पेशल इसलिए है क्योंकि एससाचा मॉली की फिल्म प्रिपलार के बाद एंडियार तो नाश्टल संसेशन बन चुके है पर देवरा चित्ती स्पेशल है उत्त ही पो चच्चा में इसलि है और इसी वजह से तो हम से इमोशनमी ताला टैश होते हैं तो यही पंडा लारेक्टर पुरकाला शिवा अपनी पल्मों में आत्माते हैं अब देवरा में हमें एक ऐसे रियल प्रिजिरेंट का तच्च्च देपनी को मिलेगा जोंकि आंदरप्रदेश में हो चुका है सा कि अच्चाते कि गुंडों ने दलित लोगों को मा दिया था बहरमी से उनकी हत्या की गई थी और कई लोग ऐसे जो बेकार हो चुके थे जिनके पास गहर नहीं तो इसी रियल लाइफ इंस्पेरिशन लेकर पर में टच आड करने की कोशिश की गई है वैसे भी देगरा में उनकी पावर के फिल ली तिताया जाएगा कंजोर लोग उस ताया जाएगा पॉर्टिक्स पर चिला जाएगा ठीक ये इससने एक समिंदर माफिया और उस भीलाव यड़किल दधाया जाही रहाया है, और उस माफिया के ज़रुद लड़ेगा देगा था जरं जी विली?. NTR इस तरह से एक वेपन लेकर NDR खड़े हैं जो खून से लगपत है इसका मतलब कि अपनी लोगों को उस माफिया से बचाने के लिए और जस्टिस पाने के लिए देवराग कुझ भूगी कर सकता है वैसे पुरताला शिवा अपनी पल्मों में रियल लाइफ में इंसिडेंट तो धालते रहते हैं वो ओडियस को पसंद आती है या पर पसंद लगी आती है तलहाल आपको ह्या लगता है वे कॉमेंट्स में ज़रूर बचाएं साती दिरी हो अची लगी हो तो वीडियो को फिम देवरा तील्गू सूपरस्टार जूनियर एंटी आर के पर्म टृपल आर के बाद दूसरी प पर एक और फैक्टर है जो इस कहानी में सिग्निफिकेंट रोल प्ले करेगा और वो है समंदर अब जाहिर से बात है कि देवरा में प्रिशन मैन कम्यूटी दिखाई जाएगी यानि की मच्वारों की कम्यूटी दिखाई जाएगी जहां देवरा इस कम्यूटी का लीडर हो और वो वो वॉलेबर प्लमों से इंस्पाइड है ऐसा कहा जाता है वैसे देवरा मोस्ट अंटिसबेट प्लम ऑफ 2024 क्यों है इसके 5 रीजन में से एक रीजन हमने बताया था कि इसकी विज्वल ट्रीट पर देखते वग जो हमारी आखों को सबसरा अट्राइप करता है या ह में हखका बक्का करके छोड़ देता है वो होते है पर्म के VFX तो VFX की दुनिया में देवरा सारे इकवेशन्स चेंज करने के रास्ते पर है अब किसी भी हॉलेबर प्लम को अगर देखा चाहे तो सार से सत्तर दिनों में शूटिंग कम्पिट होती है और एक साल से सारा और रिसर्च पर काम किया देवरा के सेट पर VFX का काम इस तरह से होता है कि सपोज एक क्यारक्टर दूसरे क्यारक्टर से इंडराक्ट कर रहा है तो वो किस तरह से यह करेगा उसे लेकर सेट पर एक आइडिया लिया जाता है और उसके बाद ही उसके अकॉर्डिंग VFX पर क कहने का मतलब सिर्फ यही है कि जस तरह से किसी Hollywood film को हम देखते हैं जो कि VFX के मावले में जबरदस्त होती है उनका यही रीजन होता है कि वो टाइम देते हैं जो इंडिया सिमेवा में नहीं होता है तो देवरा इस equation को change करते वे systematically VFX को टाइम दे रही है ताकि उन्हें भी वही success मिले जो कि एक Hollywood film को मिलता है तो मतलब VFX की दुनिया में देवरा एक benchmark set करने की शपत ले चुकी है देखते आप इनके VFX उतने लेवल के होते भी है या कर नहीं हलो नमस्कार आप सभी का स्वागत है बॉलिकराद सूडियोज में और मैं हूँ आपके साथ अनुश्का दिया जीए पैन इंडिया फिल्मों में मा बेटे या फिर बाप बेटे इस तरह के emotional question को इस्तमाल करके फिल्म में कमाई पर कमाई कर जिए है इसमें KGF है जवान है उसके बाद animal film है मतलब एक strong emotion को इस्तमाल करके फिल्म के कहानी को present करने का fashion ही चल रहा है अब जूरियर NTR के फिल्म देवरा भी इस मसाले में दोस्तों आके बढ़ने वाली है इसमें भी बाप और बेटी का bond की खाया जाएगा और में बात यह कि पाले character पर जिसका नाम देवरा होगा और जो बेटी वाला character है वो generation X character के लाए जाता है मतलब यह शब्द American generation के लिए इस्तमाल किया जाता है जो शायद बेटी वाला किरदार वही रहने वाला है जो हमें Western Avatar में नजरा सकता है वैसे film Jail of Kush में triple role निभाने के बाद NTR फिर से ए Fisherman का character हो सकता है या कुछ और हो सकता है विसे actresses जानवी कपूर भी इस film से जुड़ने वाली है जो थंगम नाम का character निभाएंगी अब वो इस film में एक सीली साधी लड़की बंती नजरा आएंगी पर एसा कहा जा सकता है कि वो किस mission पर होंगी मतलब fisherman community वाली मच्वारों की community की कोई लड़की का character निभा सकती है जिसका असली मकसद होगा illegal business को चलाने वाले का trap करना तो first half में उनकी identity और होगी और second half में reveal हो जाएगा कि वो undercover officer है पर इसमें देवरा है business और illegal कामों का कोई connection है या नहीं यह दोस्तों film देखने के बाद ही पतल चलेगा फिर तो कहानी में और भी ट्विस देखने को मिलेंगे और यह सब तो अच्छा होगा तेर्गी देव्यू करने वाई जानवी के लिए वैसे सैफ अली खान भी इस अब दूस्तों क्या होगा क्या नहीं यह तो फिल्माने के बादी पर अचलेगा आपका स्यूबर के गयाना है करूंन सेक्षिन में जरूरू बताएगा हमारी या पान इंडिया स्टार जूर एंटियार और डिरेक्टर को अटाला श्रिवा की अपकामिंग मुवी देवरा क को लेकर यह तो कहा जा रहा था कि एक आक्षन और वीएफिक से भरपूर होगी मुवी के गाने भी जबरदस्त होंगे पर उसी के साथ मुवी में लिटल सप्राइज भी रखा जाएगा ऐसा भी कहा गया था जिसमें नाम आया था अलु अर्जुन की बेटी अलु अर्हा का जो इस मुवी में नजर आएगी ऐसा कहा गया था अब कुछ सोर्सेस बताते हैं कि वो लीडिंग लेडी जानवी कपूर का यंगर वर्जुन ने भाते हुए नजर आ सकती है जो कि कोईट पॉसिबल है पर इसे लेकर confirmation नहीं दिया जा रहा है पता नहीं सच में यह प्रिंस या साउट में करें वो अपनी हर मुवी के किस्से सर्फ एक ही काउच पर सुना सकती है और वो है करन जो हरकेशो कौफी विद करन का काउच जहां पर पता नहीं कुछ लोगों बहकी-बहकी बाते भी करते हैं पता नहीं क्या चादू है उसका काउच में खैर पर यहीं पर रानवी ने अपनी मुवी देवरा को लेकर यह कहा था कि उनका यह तेलगू रेव्यू है और वो जितना तमल लांग्विज से फिल्मी फैमिलियर है उतना तेलगू से नहीं तो नहीं काफी दिक्कत होती थी जैसे शुरुवाती दौर में उनकी मा शीरेवी जी को भी करती थी और रिकॉरिंग मुवी के डियोपी को जा कर देती थी और उसी की विच्छल से उन्हीं सिट पर टेप रिकॉर्डर नाम दिया गया वैसे यह तेलगू को लेगर यह जो हाल ही है वो ठीक है पर वो अभी तक हिंदी भी फ्लूएंटली नहीं बोल बादी और फिर भ वाओ वैसे जू नेर एंटिया और मुवी की डिरेक्टर को अरताला शिवा मुवी को लेकर एक फंडा अजमा रही है ज्यादा कुछ नहीं बस सिस्टेमाटिकली काम करना यही उनका फंडा है और वो एक डिसिप्लेंट रख कर काम करते हैं तो मुवी का काम सही धंग से जूने एटिया ने हमेशा एक के बाद एक हिट भी है तुसमें ट्रुपल र से लेकर अब देवरा भी शाबिट हो गए है अब पंगा म्यूजिक लेबल लॉंच हुआ है लुट्टी सीरीज का है तो देवरा पार्फवन के लिए साउंट्राक, अलबम और बैग्राउंड स तो असल में देवरा का मतलब है छूटा मोटा देवसा या किसी प्रकार की देवता का मंदर असल में दुनिया में कई रहस्य में जंजाती रहती है इन जंजातियों की अपनी परमपरा रहन सहर और खानपान है जिसके लिए लोग हमेशा चार्चा में रहते हैं दुनिया मे प्रजातियों के अधिकारों में तखल नहीं देती हैं। भारक में 30,000 पुराना कभीला हैं। इसकी रहस्ते मही परमपरायन दुनिया भर के लिए रहस्ते हैं। भारक में रहस्ते मही 9 सेंटिनल आइलैंड स्थित हैं। अन्दमान एकोबार में 9 सेंटिनल आइलैंड स्थित हैं। बताया जाता है कि वहां जाने वाला कभी लॉटकर नहीं आया है। वहां के तस्वीर देखने को मिलती हैं। क्योंकि वहां के कोई तस्वीर मौजूद नहीं है। वहां पर कोई स्थेना या पर पुलिस नहीं है। बंगाल की खारी मस्थित अन्दमान दूइट का ये छोटा सा इलाका है। ये रहस्य महीं दूइट की चारों तरफ समुद्र और सर जंगल है। दक्षिन अंदमान तसाशनिक जिले के अंतरकत ये पूरा छेत रहाता है। निग्रिटों समुद्राई के लोग यहां पर रहते हैं। बाहर लोगों को यहां पर रहने वाले आदिवासी अपना दुश्मन बानते हैं। NDR की देवरा इसी mysterious Indian Postal Island के स्टोरी पर बेस्ट है। देवरा के लिए फलहाल NDR एक brushing action sequence की shooting कर रहे थैं। जिसे समुंदर और तुपालों के बीच में फिल्माया गया। जिसे हैदराबाद में के स्पेशली खुडियेट किये गये सी setup पर शूट किया गया। देवरा का बजवट करी बडेर्सो के रोड है जो इसे टॉलवट के सबसे महंगे प्रोजेक्स में से एक बनाता है। तो हिसाब लगाया जाये तो पर्म की बजट का 33.33% हसाब VFX पर खर्च होगा। जहां शेयर के साथ मुकाबला था। इसेस राजा मॉले इंट्रबल में रामायन महाभारत प्रिडंफ दोस्ती रियालिटी एमोशन और इंडिन प्रिडंफ पाइटर के साथ दिलचस्ट ग्याशक्स भी भर दिया थे। जुनियर एंटी आर और रामचरंण के पुर्ण ट्रिबलार तो इसकी लाज दन लाइफ आक्षन के लिए खुब पसंद किया गया। वो सीन काफी मॉबलर हुआ था जिस पर जुनियर एंटी आर धेर सारे जनली चार्वरों के साथ पिरंग्यों पर हमिना करते हैं। इस सीन का एक देखा जा सकता था कि वो तेंडवे को फिक्तिव नजर आते हैं। इस तरह फन के इस सबसी शांदाज इनको बहाती सयानेपन के साथ तलमाया गया था इस बीच जानवी कपूर के अलावा देवरा सैप अलीखार की तेव्यू डेव्यू भी है पर्म को सुधा आर्ट्स और NTR आर्ट्स वारा प्राया जा रहा है त्रिपल आर के बाद NTR फैंस उनकी अपकमिंग फिल्म देवरा के लिए कापी एकसाइटेड है कुरताला शिबा की इस कोस्टल आइलाइन पर बेस्ट फिल्म में NTR एक नेवर जीन विपोर अवतार में नजर आने वाले है और अभी तर्ग इस फिल्म ने हमें उनका सिर्फ एक फर्स लुक पोर्टरी दिया है यहां जब कि इसके अलावा और कोई भी चीज रिलीज नहीं की गई है लेकिन हम सभी फैंस के लिए एक्साइटिंग यूज यह है कि बहुत जल्दी देवरा का ग्लिम्स वीडियो आने वाला है हम सब के सामने और इस बात की अफडेट नंदा मूरी कल्यान राम जो देवरा को सुधाकर मिक्की ली नेनी और कोशा राजू हरी कृष्टा के साथ मिलकर प्रडियूस कर रहे हैं उसे के दौरान उन्होंके अपकमिंगे बीटियो के फिर वीडियो के वीफश्राइट पर काम कर रही है लेकिन ये वीडियो कब तक बनकर तयार होगा ये वो नहीं बता सकते क्योंकि पर्म की टीम जब तक इस वीडियो के व्यापिक से घुश्ट नहीं हो जाती वो इस पर काम करते ही रहेंगे और ये बात सही भी है जल्दी जल्दी बिना अच्छी quality वाला वीडियो रिलीस करने से तो अच्छा है कि वक्त लेकर बस अच्छा वीडियो बनाया जाए और उसे रिलीस करे क्योंकि आखिरकार ये पर्म का पहला वीडियो कंटेंट जो होगा जो देखने के बाद ही फैन्स पर्म को लेकर अपनी राय बता पाएंगे कि वो इस पर्म से क्या उम्मीद रखते हैं हाला कि दोस्तों अब तक आए दोनों ही पोस्टर्स जिसमें एंटियार और जानवी कपूर के क्यारक्टर को इंटर्डियूस किया गया है उनकी क्वालिटी अच्छी है लेकिन वीडियो के लिए हमें इससे भी अच्छे VFX और CGI की उम्मीद है इसके साथ ही नंदा मुरी कल क्या सकते हैं कि प्रिपल आर के बाद एंटियार दो सालों बाद कुल फर्म लेकर आ रहे हैं लेकिन ये प्रिपल आर की तरह एक बिग प्रोजेक्ट है जिसमें एक ऐसी स्टूरी है जिससे आज से पहले किसी बड़े बज़ट वाली फिल्म में नहीं दिखाया गया है तो आपको इस फिल्म से क्या उमीद है हमें कॉमें दरूर बताएं इस पक जोनियर एंटियार अपनी अपकमिंग फिल्म देवरा के लिए रशिंग आक्शन सीक्वेंस की शूटिंग कर रहे हैं संबंदर और तुपानों की बीच में फिल्माया जा रहा है जिसे हैदराबाद म एक सपेशनीक क्रिये एगए थिसेतप पर शूट किया रहा है इससेक्वेंस में सफगेसे काकसारे स्टंच और विज्वल इपेक्स की इसतेमालों हतो देखने वाली बात कि एह होगी दोस्तों क्या बीअ एपेक्स का जादा स्टेमाल एक सीपेस्ट पन का वीश्तिक एस्स आपका बनाई रखता है या पर नहीं साती इसे इसे यह बता चल रहा है कि देवरा की एक्षन के लिए जूनियर एंटी आर और तुन की टीम जी जान लगा कर काम कर रही है साथी जूरिन आटियार इस बात का भी खयाल रख रहे हैं कि स्टर्ण की हर एक सिंगल डीटेल वालवर टीम अच्छे से कंपोस करें और विज्वल एफेक्स के कामें भी इंवाल पूर है ताकि वो इस पूरे प्रोतिस को समझ सके और इसे रीशेप करने में मदद भी कर सके बिसिकली हम यह कह सकते हैं कि जूरिन आटियार पूरा ख्याल रख रहे हैं और साथ ही वो फंद के डारेक्टर कोड़ा शिवा के साथ भी स्क्रिप्स और सीन्स पर बीटली कनवर्सेशन कर रहे हैं और पूरी फंद को बारी की से देख रहे हैं उन्हें समझ रहे हैं हर एक प्रोसस में equally involved हो रहे हैं जूरिन आटियार का ऐसा डेटिकेशन देखकर हमें बॉलमुर्टी किंठान की ज़रूर यादाती है जो हमेशा सही अपने काम को लेकर काफी डेडिकेटिड रहे हैं और वह भी इंबॉल्मेंट के लिए ही जाने जाते हैं तो वहीं को जन पहले जुनिर एंटियार ने काम करने के अपनी अपनी इमोशनल जोनी करने के लिए एक आडियो मेसेज भी शेयर किया था जी हां और उसमें वो जिस तरह से पन को लेकर बाते कर रहे थे उससे तो हम यही कह सकते हैं कि देवरा एक साथी इमोशनल मुवी होने का यह है साथी इस फिल्म में ऐसे लोगों की कहानी दिखाई जाने वाली है जो बाहदू है और उनके लिए कोई खुदा नहीं है और वो अपने लैंड को ही अपनी मा सबस्ते है और उनके इस लैंड पर जब मुसिवत आएगी त काई साथी इमीदे हैं और जाएब इस वचासे वापने इस फिल्म को आज इचके से दृषिया की तामने करना चाहते हैं और कुई भी गल्ती नहीं करना चाहते है यह फ़्यवापने ऐ फान्स रडिकेट से बन चाहते हैं तो क्या आप वावने बताए शाधी एस एस पर्म NTR को अपनी popularity वो भी international level पर sustain करके रखनी है और इसलिए किसी भी हालत में उनकी upcoming film देवरा को अपकुदा मार्क बनाना ही पड़ेगा और ये बहुत बड़ा चालेंज है डारकर करके सामने जिनका नाम है कुरताला श्रिवा क्योंकि उन्हें NTR की popularity और उन पर दिखाया गया यगीन दोनों का ध्यान रखना है वटना तो भैस पानी में चली जाएकी पर कुछ बे कहो कुरताला श्रिवा और NTR का जो एक formula for success था क्या उसका कुछ फाइदा हुआ अब इनका क्या formula था वो आपको पहले बताते हैं कुरताला श्रिवा ने अगर सबसे पहले किस चीज़ पर concentrate किया हुगा तो वो है action sequences पर चाहिव एंटी और और बागी फाइडोस के बीच में हो या फिर फिर में के बलन सैपली खान और NDR के बीच में हो जो रामो जी फिरम सिटी हैदराबाद में शूट किये गया है तो बेसिकली पहले उन पर जादा focus किया गया फिर कुछ drama sequences पर focus किया गया और पर songs पर और ये सब इसे लिए क्योंकि इन सब में major role play करेगा VFX तो क्या यही फिरम का असली hero है वैसे फिरम के hero का बहुत कुछ VFX पर इन डिपेंड होता है हाँ भई तो इसे hero भी तुम कह सते है ना खेल तो बात यह ना कि production design और visual में high quality standard maintain करने के लिए ऐसा प्लान किया था ताकि जैसे ही sequence shoot करेंगे VFX काम side by side होता रहेगा क्योंकि उतना time मिलेगा quality work के लिए और उसे काम time पे भी हो जाएगा और इतना सब कुछ करके अभी तक shooting पूरी नहीं हो पाए तो बताएगे क्या कहा एक पर इनका success formula इनके पेवर में रहा या पर नहीं अब यह तो यह ही जाने पर इसे सब चपकर में आप पोस्पोन हो गई है पैंस नाराज हो गए है तो सब चिंता में चले गए है भाई अब क्या होगा तो मिंको अच्छे release date मिले की भी या नहीं और इस पंग का डांगन भटन ना बना दे क्योंकि ट्रफल आर के बाद अपकी सिप मामले में ना NTR compromise नहीं कर सकते हैं और ना ही उनके फैंस कर सकते हैं वैसे प्रॉमिसिंग सिनिमाटिक वेंचर के लिए तामल मुझे कंपोजर अनिरोध रविचंदर ने बढ़िया गाने बनाए है ऐसा कहा जाता है जिन्होंने थलापती की डियो रजनिकान की जेलर से सकस्स टेस्ट किया है अब अनिरोध देवरा के लिए क्या स्पेशल कंपोज कर चुके हैं यह भी बहुत माहियर रखता है फर्म के सकस्स में वैसे तुम के गाने चाटबस्टर होते ही है तो म्यूजर के मामले में गारंटी हम ते सकते हैं पर फैन्स को तो फूरी फर्म की गारंटी चाहिए न और इनकी फाइनल रिलीस टेट बचाहिए जो कि अभी दख नहीं आ पाई है तो फिलहाल आपकी क्या एक्सपेक्टेशन से हमें कॉमेंट्स से जरूर बताएं साथी वीडियो अच्छी लगी है जोनी रेंटी यार ने अपनी पर देवरा की नई रिलीस टिद अनौस कर दी है पहले ये पर 5 अपरेल 2014 को सिनेमा घरों उतरने वाली थी यानि कि एद से कुछ दिन पहले इसी होकी पर आजे देवरा और अक्षे कुमार की फिल्में पर रिलीस होने वाली थी लेकिन अब दीवरा बालों ने उनका सरदत कम कर दिया है अब दीवरा 10 अक्टूबर 2014 को सिनेमा घरों में रिलीस होगी अक्षे कुमार टाइगल शौप की बड़े मिया चोटे मिया और अजी दिवरा चोटे मिया अक्षे कुमार और टाइगल शौप दुनिया को बचाने की पूरी कोशिश करेंगे दूसरी और मैदान में अजीद इगन ने इंडियन नाशनल पुडवर टींग के पूर्वर कप्तान रहे सेयद अब्दूरहिन का रोल किया है पिशली 30 साह से मैदान के लिए कई रिलीस नहीं हो पाई दोस्तों पहले मेकर्स ने अनाउंस किया था कि मैदान 27 लवंबर 2020 को रिलीस होगी लेकिन तरोस्तार कुरण माहमारी की चलते पर काम पूरा नहीं हो पाया था और नतिजन पर टाइडेट पर रिलीस नहीं हो पाई थी उसकी बाद अजी दीवगन ने अनाउ अफ्टुबर 2021 को फर्माए दी तब यह फ्रम रिलीस नहीं हो पाई उसके बाद परवरी 2022 को मैदान की अगी रिलीस डेट की तौट पर रिनाउंस किया था हलाकि एवं तब भी रिलीस नहीं हो पाई मगर राजा मॉली की ट्रुबल आर्ट ही कि इसकी एक महिने बाद सिनीम सब्सक्राइब की बात ही होने लगी ती कहां जाने लगाई बजट से उपर चनी गए इसलिए रिलीस नहीं हो पा रही है मिगस ने परेशान होके उसे टिपा बंग कर दिया अब मैदान फाइनली यह 24 पर रिलीस होने जा रही है बाकी दीवरा की बात करें तो पर में जुन सब्सक्राइब किस्म का होगा मतादे की देवरा पो कुड़ाज शिपा ने इंटरेक्ट किया है जया तो आपको होपी का कितना इंदर जाह है हमें कॉमेंट्स पर दरूब बताए साथी वीडियो अची रही हो तो वीडियो नौस सेंटिनेल आइलाइंड दुनिया की अंट जिसके मेन आइलाइंड के साथ कोई शिपिंग रूट से जुड़े हुए नहीं है दो हजवारिग्यारा में हुए सेंटिनेल स्कोर्ट के अंत्रोपोलोजिस एस्टीमेट के हिसाप से इस आइलाइंड पर अस्ती से डेर सो लोग भी हो सकते हैं यहां पर अधिक से अधिक 500 और कम से कम 15 लोग हो सकते हैं और उन्हें सेंटाइनलिस पीपल कहा जाता है यह लोग अनमेन के इंडेंचेनिस ग्रूप से कनेक काटर है लेकिन इस आइलाइंड को इतने वक्स से आइसोलेटिड किया जा चुका है कि अनमेन के बागी ग्रूप्स जैसे की ओंज और जारा जाबा उनकी लैंग्विज भी समझ नहीं पाते हैं जी हां एक पंडक की सिंगल विजर के बाद उसने यहां पर रहने वाले इन लोगों की लाइफस्ताइल को डिस्क्राइब किया और उनके हिसाब से यह लोग हर्स में रहते हैं बाउज और एरोज और स्पीर्स और नाइ इस क्रियो मेंबर्स थे वो इस आई-लाइन की बीच पर इस तरह पहुच के थे वो यहां पर तीन दिनों तक रहें लेकिन उसके बाद कुछ ऐसा उनने किया या फिर जो हुआ उनके साथ वो सही नहीं लगा और उनने इस मामने में इंडर फेयर किया और इन विजिटर्स प इस आई-लाइन पर कुई नहीं जाता है और जब कोई विजिटर जाता है उसका अंत बहुत ही बुड़ा होता है इस मिस्टूरियोस आई-लाइन को किलिंग आई-लाइन ओफ इंडिया की नाम से भी जाना जाता है जहां लेकिन आज तक यह समझ भे नहीं आया कि आखिर यहा इसे लिए पॉस्पिलिटीज यह पूरी बनती है कि इस फल्म में जो आई-लाइन होगा वो अनमन के मौज सेंटिनल आई-लाइन जैसा ही होगा और यह कहानी वकी के लोगों की कहानी से इंस्पायड होगी साथी खबर यह भी आई है कि इस फल्म में छोटी जानवी का रोल प्ले करने के लिए अलू अजुन की बेटी अलू आरहा को कास्ट किया जाएगा यह फल्म आरहा की दूसरी पद्म होगी इससे पहले उन्होंने सामन्था रुट अभू के साथ शाकुंतलम में भी कान किया था जिसे गुनाशेखर ने डार्क किया था इस प्लम के बाद सामन्था ने अलू आरहा के टालेंट की काफी तारीफ की थी और साथी बदाया था कि उनकी तेल्कु लैंगुज में काफी अच्छी मास्ट्री है तो कि आप इस प्लम के लिए एक्साइटेड है हमें कॉमेंट्स में जरू बढ़ा इस पल्ग जोनियर एंटियार अपनी अपकमिंग फिर्म देवरा के लिए रुषिंग आक्शन सीक्वेंस की शूटिंग कर रहे हैं संबुंदर और तुपानों की बीच में फिल्माया जा रहा है इसे हैदराबाद में एक स्पेशिली क्रियेट किये गए शी सेटप पर शूट किया जा रहा है इस अच्छन सीक्वेंस में काकु सायरे स्टर्ण्स और वीज्वल एपेक्स का इस्तेमाल किया जा रहा है और देखने वाली बात यह होगी दोस्तों कि क्या वी एपेक्स का जादा इस्तेमाल एक सीपेस्ट पन का व्यालस्तिक एसेंस बनाय रखता है या पर नहीं साथी इससे यह भी पता चल रहा है कि देवरा की एक्षन के लिए जूनियर एंटियार और व्पन की तीम जी जान लगा कर काम कर रही है साथी जूनियर एंटियार इस बात का भी खयाल रख रहे हैं कि स्टन की हर एक सिंगल डीटेल वालवर टीम अच्छे से कंपोस करें और विज्वल एफेक्स से काम में भी इंवल्व को रहें ताकि वो इस पूरे प्रोतिस को समझ सके और इसे रीशेप करने में मदद भी कर सके बिसिकली हम यह कह सकते हैं कि जूनियर एंटियार पूरा खयाल रख रहे हैं कि आदी पुरुष के देपेक्स के साथ जो हुआ वो उनकी देवरा के साथ विलकुल भी नहीं होना चाहिए और ये बात उन्होंने प्रभास की भूल से नी सीखनी है जूनियर एंटियार की इंवॉल्मेंट फंग को नेक्स लेबल पर लेकर जाएगी और साथ ही वो फंग के डारेक्टर कोड़ा शिवा के साथ भी स्क्रिप्स और सीन्स पर बीपली कनवर्सेशन कर रहे हैं और फूरी फंगो बाद ही से देख रहे हैं उन्हें समझ रहे हैं हर एक प्रोसेस में इकवली इंवॉल्मेंट के लिए जाने जाते हैं तो वहीं कोजन पहले जूनियर एंटियार नेस पर में काम करनी के अपनी इंवोशन और जोनियर एक्स्पर्स करने के लिए एक आडियो मेसेज भी शेयर किया था जी हां और उसमें वो जिस तरह से पंक को लेकर बाते कर रहते हैं तो तो हम यही कह सकते हैं कि देवरा एक साथी इमोशनल मुवी होने का यह साथ इस पर में ऐसे लोगों की कहानी दिखाई जाने वाली है जो बाहदू है और उनके लिए कोई खुदा नहीं है और वो अपने लैंड को ही अपनी मार सबस्ते हैं औ और उनके इस लैंड पर जब मुसिबत आएगी तब वो खुद देव बनकर उसका सामना करेंगे जो पन का टाइटल्स देवरा डिस्क्राइब कर रहा है साथी ट्रिपल र के बाद यह एंटी आर का पहला प्रोजेक्ट है और इसलिए उनके ग्लोबल और इंडियान फैन्स सब्सक्राइब करना चाहते हैं और कोई भी गलती नहीं करना चाहते हैं यह पर वोगने फैन्स को रडिकेट से बन चाहते हैं तो क्या आप एक्साइट इस पर्म के लिए देवरा की शूटिंग जोरो शोडों के चल रही है और कुछ पहले पर जेक कॉरिवराफर और एडि इस एक सेंटेस ही हारी इमाजिनेशन पहुचकी समुंदर के पास जो चान की रोस्टि चमक रहा है और इसके किनारे पर worth वारियर लड़ रहा है अपने दुश्मन के साथ जिससे समंदित का पानी खुन से लाल हो रहा है और चांड की रौस्टी से वह वारियर और प्यारत चमक रहा है एथर डिस्क्रिप्शन में याद दिलाता है एनेम की जिसमें इस तरह की लोकेशन और सीन को दिखाया जाता है दोस्तों और उनकी खास बात होती है आक्शन के बीच में दिखाया जाते स्लो मो जो सीन में और भी शांदार लगते हैं और हम देवरा से जैसी उमीद करते हैं कि जब NTR यानि कि हमारे वोरियर समंदर के पास लड़ रहे हो तो उसमें इस तरह से स्लो मो आड़ किया जाए यह दूसर एक सीन का ही डिस्क्रिप्शन हमारे सामनी अभी तक आप आया है लेकिन जैसा कि हम सब ही जानते हैं कि यह पर में एक फिटन आइलाइन की कहानी होनी वाली है तो इसमें समंदर का एक कापी एहन हिसाब होगा यह तो साफ तोर पर कह सकते हैं और अच्छी बात त जा रहा है जिया ताई कि इसे रियालिस्टिक बनाया जा सके अग्यत्म की कहानी की बात करें तो कापी सारी बुकिंग साइट पर ऐसा प्लॉट बदाया जा रहा है कि यह स्टूरी ऐसे लोगों की है जो पूरी जिंदर की डर कर चीए लिकिन जब एक बंदा एक वारियर उ सर्फ उनके करियर की बल्कि हमारी फिर्म इंडर्स्ट्री के लिए फी एक नया एक्सपरिमेंट होगी क्योंकि आज तक हमने एक आइनाइंड और उसकी लोकोबर बेस्ट किसी पर्म को नहीं देखा है यह बल्कुल यूनिक कॉंसप्ट है साथी देवरा की दो पार्ट होने सब्सक्राइब और आज तो सभी फिल्मों की दो पार्स बनी रहे हैं इसलिए देखना दिरजस्त होगा कि देवरा पार्ट वन की स्टूरियों कैसे मोर पर खतम किया जादा है तो आपका इस पर क्या कहना है हमें कॉमेंट्स में बताएं साथी हलो नमसकार दोस्तों आप अनुश्कात यागी एक के बाद एक दंडर मॉवीज आने का सलसला साल 2022 से ही शुरू हो चुका है फिर वह बॉले वुड हो टॉले वुड हो हुले और हिक्व्ड हो काफिस सारी अने वाली हैं और इस साल के रिए किस वाली बारत यहनी साल 24 साथ 2.00 मॉविज जु के लिए है जो 5 April 2024 को आ रही है यह फिल्म उनकी ट्रिपिल र की सक्सेस के बाद पहली बिग बजट मुवी होगी और जैसे पोस्टर सामने है दोस्ते हो उन सबसे हम स्टूडियो की डेडपूल 2 भी आने वाली है दोस्तों और इन दोनों फिल्मों के लिए सभी काफी एक्साइटिट है इसके लावा पुश्पाग 2 के रिलीजिंग डेट पक्की नहीं है और इस फिल्म को समर में रिलीज किया जाने वाला है और अगर ऐसा होता है तो दो बड बख-बख 70% पानी है जिसमें से 12% पानी को ही डिस्कावर किया गया है और बागी का हिस्सा हेडिन और मिस्टीरियूस है ऐसे एक हिदिन कोस्तलान की कहानी लेकर आ रहे हैं एंटियार जूनियर अपने मच्वेटिट फिल्म देवरा के साथ में और इस मिस्टीरियूस लान लेकिन हर इनसान के कोई न कोई कमजोरी तो होती ही है वेसी ही कमजोरी इस मिस्टीवियस पजाती वाले लोगों की भी होगी और उन्हीं के कहाने को बया करके जाएगी दोस्तों देवरा साथ ही, इस फिल्म मेए उनका साथ देने आ रही है जानवी कपूर, हम इस वी लीड विदा हलो नमस्कार दोस्तों आप सबीका स्वागत है बॉलिग्राइट स्टूडियोज में और मैं हूँ आपके साथ अनुश्का त्यागी एक के बाद एक दंदार मुवीज आने का सिलसला साल 2022 से ही शुरू हो चुका है फिर वह बॉलिवुड हो टॉलिवुड हो या फिर ह देवरा जिसे एंटियार 30 के नाम से जाना जो रहा था दोस्तों ऐसी फिल्म में भी आने वाली है एंटियार जूनियर की देवरा से ओडिन्स को काफी जादा उमीदे है जो पांच अपरेल 24 को आ रही है यह फिल्म उनकी ट्रिपल रार की सक्सेस के बाद पहली बिग देखने को मिलेगी साथी इस फिल्म के साथ हॉलिवुड की लॉर्ड ऑफ दे रिंक्स द वॉर ऑफ दा रोहिर रिम और मार्वल स्टूडियो की डेडपूल 2 भी आने वाली है दोस्तों और इन दोनों फिल्मों के लिए सभी काफी एक्साइटिट है इसके लावा सब्सक्राइटिंग फिल्मों से औरियंस का तो डबल एंटर्टेन्मेंट होने ही वाला है दोस्तों दोस्तों इसके साथ ही जहां लांड वाटर लाइन्स मिलती है उसे कहा जाता है कोस्टल लांड और हमारी प्रत्वी पर लगबग 70% पानी है जिसमें से 12% पानी को ही डिस है उतने ही दूर इन्सानों से हैं इस ही इंडीन को से लान mij ना तो आज तक किसी ने सुना है और ना ही उसे देखा है और यहां के रहने वाले लोग किसी से नहीं डरते हैं लेकिन हर इंसान की कोई ना कोईबग तो होती ही है वैसी ही कमझोरी इस मिस्टीविड प्रती वाले लोगों की भी होगी और उन्हीं के कहानी को बया करके जाएगी दोस्तों 시대वर्ण साथी इस फुल में उनके साथ देने आ रही है जानवी कपो आ पूर में डेब्य होगा db होगा और दोस्तों उनुकी ओर NTR की जोड़ी देखने के लिए काफुजाद excited है तो क्या आप NTR को एक नए अफ़तार में देखने के लिए excited है comment section में ज़रूर बताएगा हमारी आज की writer है Manisha Vidani नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है Bolligrad Studios में और मैं हूँ आपके साथ है Nushka Tiyagi जैसे कि हम सब जानते ही है कि देवरा के स्टोरी एक forgotten island के बारे में होने वाली है तो एक ऐसा ही है दोस्तो आलगी island जिसे हमने देखा है Life of P.I. में जिसे कार्णी वारस island भी कहा जाता है और दोस्तो इस फिल्म में दिखाया गए या island paradise और फुरगातरी के बीच का balance दिखाता है दोस्तो जो real था लेकिन किसी ने P.I. Patel की बात नहीं मानी क्योंकि इस island को सिर्फ P.I. और Peter Parker नहीं देखा और महसूस किया था लेकिन इस island पर जीवन नहीं था लेकिन NTR के फिल्म देवरा में जिस forgotten coastal island की कहानी दिखाये जाने वाली है उस पर जीवन है और लोग रहते भी है जैसे दोस्तो लियोनाडो दी काप्रियो की फिल्म शटर आइलेंड में दिखाया गया था जोहां एक अलग ही प्रजाती के लोग रहते थी वैसे ही देवरा में भी कुछ ऐसे ही एक island की कहानी है जहां लोग रहते हैं लेकिन इस coastal island के बारे में कोई नहीं जानता जब तूफान ये tsunami जैसे natural events होते हैं तब समुदर के पास की जमीन दस जाती है दोस्तों और जब उसके आसपास waterline बढ़ जाती है तब जमीन का एक हिसा बज़ जाता है जो समुदर के पास लेकिन रहने लाइक जमीन से दूर हो जाता है और उसे ही coastal island कहा जाता है इस फिल्म में जो island दिखाया जाने वाला है उसकी खासियत यही है कि यहाँ पर इनसान एक अच्छी खासी जिन्दगी जी सके ऐसे सारे natural resources है और जब वो बिमार हो जाती है तब उन्हें ठीक कर दे ऐसे natural plants भी वहाँ पर मौझूद है और इन लोगों की आसान जिन्दगी में मुसीबते पैदा कर देंगे उनसे लड़ने के लिए और अपने island को बचाने और उसे फिर से हिंदुस्तान से जोड़ने के लिए यहाँ के लोग उनसे लड़ेंगे और यही से देवरा की कहानी आगे बढ़ेगी दोस्तो NTR ने आज तक कई फिर्मों में काम किया है और वो अपने फिर्टनिस के वज़ा से जाने जाते हैं उनकी latest film ट्रिपल र के लिए उन्होंने एक special training बिली थी उन्होंने जंगलों में नंगे पाऊ जोगिंग करनी जैसे एक size भी की थी और उनके इस hard work की वज़ा से इस film को globally hit भी करवा देता है तो दोस्तो NTR के walkout routine की बात की जाये तो वो रोज 4 घंटे जिम में बिताते हैं और strict diet follow भी करते हैं साथ ही उन्होंने अपने फांस को fitness tip देते हुए कहा है no pain no gain और इस rule को वो खुद भी follow करते हैं उन्हें sports भी काफी पसंद है और इसलिए वो अपने favorite sports को exercise का हिस्सा बनाकर अपने fitness training को interesting बनाते हैं उन्होंने अपने फिर्म के लिए 2018 में तीन महीनों में 20 किलो वजन कम किया था तो वही ट्रिपल र के लिए उन्होंने 9 किलो वजन बढ़ाया था क्योंकि दोस्तो वो इस फिर्म में उनका किरदार एक physically strong इनसान का था और अफिर से देवरा के लिए उन्होंने वजन कम किया है जो हम उनके first look poster में देख सकते हैं वो healthy food खाना पसंद करते हैं और उनकी डाइट में protein rich और high का food ही शामिल है तो दोस्तो ये तो है NTR का fitness मंत्रा आपका fitness मंत्र क्या है do let us know in the comment देवरा जिसे पहले NTR 30 कहा जा रहा था इस वनका जब NTR का first look सामने आया इसमें वो समुंदर के बीच और बीच हात में नया बड़ा हतियार लेकर खड़े है तब उनके हमें ट्रिपल आर के भीम की छलक नज़र आई देवरा में उनका किरदार एक हार ना मानने वाले और किसी से ना डढ़ने वाले इनसान का है और ऐसा ही कुछ भीम का पी किरदार था और अगर उनके इन दोनों किरदारों के प्रसुन स्टारिक ही बात की जाए तो वो काफ़े समिलर है या एक जैसी है ये भी कह सकते है उस यहां पर एंटी आर के लुफ को देखकर प्रचता है कि उनका यह क्यारक्टर भी माइटी स्ट्रॉंग होगा इस तरह से हम यह कह सकते हैं कि यह दोनों ही किर्दार्ट सिमिलर हैं और उम्राव भीम की तरह हम देवरा को भी पसंद करने वाले हैं साथी ट्रुबल आर के बाद सही हम सभी एंटी आर जूनियर और रामचरण की नेक्स फर्मों के इंतिजदार में और यह दोनों ही अपने अलग-अलग प्रुजेक्स पर लगे हुए हैं जिसमें जूनिर एंटी आर की देवरा और उसका क्रेज अभी सही कापी जाता है और इस यूनिक कहानी बाली पुर्म की स्टार कास्ट भी आई है सामने उसमें जूनिर एंटी आर का साथ देने आ रही है बॉलिवुड डिवा जानवी कपूर जिनके फर्स लुख पूर सब उनका साड़ी और लंबे बालों के साथ एक अलगी लुख नजर आ रहा हैं उनक पुर्म की स्टोडी एक मिस्टूरियस पोस्टल आईलाइंड की कहानी पर बेस्ट है और यह कास्टिंग ऐसी मिस्टूरियस फर्म के लिए टोटली पॉर्फेक्ट है साथी सैफ अली खान और जूनिर एंटी आर को आमने सामें देखना काफी जिलचस्प होगा और जहां त तो क्या आप भी है इस पर्म के लिए एक्साइटेट हमें कमें दर बताएं इसाथी वीडियो अची लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर देखने पुष्पाटू लियो प्रोजेक्ट के कंगुवाग ताओ की कुछ बिग बजट मोबीज है जो साल 2014 में रिलीज होगी इन फिर्मों की साथी साथ के सूपर स्टार जूनियर एंटी आर की बब देवरा पर रिलीज होगी जिसलिकी इंग बड़ा अप्डेश सामने आया है जिसे पताया गया है कि फॉक्क का टीजर इसलाइन रिलीज हो सकता है बड़े वजन भी बन रही यह फास है क्योंकि यह की ठटीथ फिल्म है अब इस पर्म के सर ये वाल अबोड की ब्यूटी क्वीन और श्रीदीवी की लारली जानमी कपूर साव स्रेमा में कदम रख रहे हैं पर सोरो शोरों से काम चुर रहा है और हाली बड़े पर्म की यह पर्म हाइप आक्शन ग्रामा होगी और इसमें कई की खास अच्छन सेक्टेश देखने को मिलेंगे ऐसे पर्म के हर सीन को लेकर काफी डिटेल में काम हो रहा है इसकडी में आली ले कुछ चुछ फरी पन आजल शिटिंग होई है यह और शीन काफी मुश्टिव रहे हैं क्योंकि इन्हें रोष्णी में शूट किया जाना था जूरियर एंटी आर की फिल्म देवरा को शिवा कुरताला निर्देशित कर रहे हैं जिस पर TGC काम चरवा है और सबसी फिल्म की महत्वपूर्ण एक्षन सीन को फिल्माया गया है दरसल देवरा की एक्षन सीन वी एपक्स परफेक्ट हो इसलिये जूनियर एंटी आर और शिवा ने सबसी पहले एक्षन सीन पिल्माया है ताकि वी एपक्स तिम को एडिटिंग का डाइन मिल जाए कहानी की दिमान की मताविक सीन अंधेरे में शूट कोने थी ऐसे में हैदरा स्टूडियों में बड़ा सेट तयार किया था तो रॉष्णी में दो सब्ता तक एंटी आर ने पर्म के लिए आक्षन सीन शूर किया है बता देगी पर में साब लिखान भी एहन किरदार में नजर आने बादे हैं बताया रहा है कि उनका किरदार ग्रेशेड लिए होगा व में कभी होस्ने को ये समझ नहीं आता कि उसे अपनी हादे बार नहीं करनी चाहिए तेल्गू आक्षर चूरेड एंधियार अपनी मोस्ट आवईटेड मुवी देवरा को लेकर पसीना बहा रही हैं जिसमें हमें उनकी साथ साथ बॉलिवुड आक्षर जानवी कपूर और विलन के तौर पर आक्षर सैफ अली खान भी नजर आएंगे इस पार इंधिया मुवी को डारेक कर रहे हैं कौताला शिवा इस मुवी को लेकर ये बताया जा रहा है कि ये मुवी दो पार्ट में बनाई चाहेगी वैसे ये मुवी अभी तक आई भी नहीं है जो अगले सल 5 एप्रिल 2024 को रिलीज होने वाली है पर उससे पहली इतनी को शुड़ गए थे ऐसे स्राजा मॉली भी हैरान हो चुके थे तो वहीं बॉलिवुद में मुवी ब्रम्हास्त्र रिलीज होते वक समझा गया था कि इसका दूसरा पार्ट भी आने वाला है यानि कि ये एक ट्रेंट ही चल रहा है कि पार्ट वन रिलीज होने से पहले है कि हम एक बाकड्रॉप कहानी बताने वाले हैं और इस मुवी के हर कारेक्टर के बिक कैनवास की वचर से उसे डीटेल में एक्स्प्लोर करने की जरूरत है वैसे ये आइडिया बाद में डिसाइड किया गया दरसल मेकर्स पार्ट वन से कुछ पोशिन एडिट करना चाहत अब ये बात तो मुवी पुश्पा को लेकर भी हुई थी जहां मुवी की कहानी एक पार्ट में खत्म नहीं हो सकती थी इस केस का दूसरा पार्ट लाया जा रहा है वैसे देवरा में हमें forest backdrop की कहानी बताई चाहेगी जिसमें एक forest mafya से NTR का मुकाबला होगा और वो इस movie में दो different shades में नज़राएंगे वैसे जानवी और NTR की chemistry में कापी interesting होने वाली है क्योंकि इसमें ये दोनों पती-पत्नी के चारेक्टर में नज़राने वाले तो बस देखते हैं कि देवरा को लेकर और क्या बढ़िया surprise मलता है आप तो आप कितने एकसाइड़ उस movie को लेकर हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ पर भी होस्ते को ये समझ नहीं आता कि उसे अपनी हदे बार नहीं करनी चाहिए यंग टाइगर जूनिया एंटिया की आपकामिंग मुवी देवरा को लेकर एक काफी इंट्रेस्टिंग ख़बर फैली हुई है जिसके हिसाब से कॉरत अला श्रिवा की इस टायरेक्टोरियल मुवी में फीचर को एक स्पेशल सॉंग में किया जाने वाला है फीचर लेकिन या अक्रस कौन सी होगी इस बात को सस्पेंसी रखा गया है लेकिन ख़बर ऐसी है कि एक बड़ा कॉलाबोरेशन होने वाला है साउथ के एर रह्मान कहे जाने वाले अने रुद एक एलेक्रिफाइंड डांस नमबर करने वाले है कमपोस जिसके लिए इस बड़ी हसीना को दिया जाने वाला है अब ये कौन सी आक्रस है ये तो हमारे लिए होने वाला है एक बहुत ही बड़ा सॉप्राइज लेकिन हमारा बिगस्ट कैस है समान था रुद प्रभूपल जिन्होंने पुष्पा में उ अंटावा गाने से अपने स्पेशल अपेरिल्स देकर सभी को खायल घर दिया था इस मुवी की लीडिंग लेली है चानवी कपूर जो देवरा के साथ करने चारी अपना साउथ इंडेस्ट्री में डेबियू और साथी सैफ अली खान इस मुवी के में विलेन होने वाले हैं जो इससे पहले आजे देवगन की सुपर हिट मुवी तानहा जी दे अनसंग वॉर्यर के भी में विलेन थे और काफी अच्छा करेदार भी उन्होंने प्ले किया था कॉर्दाला शिवा साउथ के जाने माने रारेक्टर हैं लेकर उन्फॉर्टनिकली उनकी लास्ट मुवी अच्छारे लोगों का दिल जीतने में नाकाम्याब रही और उसके बाद उन्होंने देवरा की स्टोरी के लिए कई महीनों तक काम किया और जब उन्होंने एंटिया की साथ कुलाब किया तब से इस मुवी को लेकर सबकी उमीदे बहुत हाई है और लोग NTR को ट्रिपल R के बाद एक बार फिर से बड़े परदे पर देखने के लिए काफी ज्यादा एक्साइड है केंटिया कॉल दादा श्रिवा के इस डूओ ने जनाथा गारिश में एक साथ काम किया था जो एक ब्लॉग बोस्टर साबित हुई थी और अब देवरा से भी यही उमीदे है साथी देवरा तीन सो कडो जैसे बड़े बजट पर बनी मुवी है जिसे एक साथी तेलगू, हिंदी, तमिल, मल्यालम का नड़ में रिलीस किया जाने वाला है देवरा की कहानी कैसे आईसोलेटिड आइलेंड के बारे में है जिसे अबांदन किया गया लेकिन वहाँ एक प्रजाती रहती है तो इस आईलेंड को अपनी मात्र भूमी बानते हैं और इसके लिए अपनी जान भी रे सकते हैं यह एक नई तरह की मुवी है जो हमें समुंदर में एक आइसोलेटिड आइलेंड पर लेड आने वाली है यह कभी होस्ने को यह समझ नहीं आता कि उसे अपनी हादे बार नहीं करनी चाहिए यंग टाइगर जूनियर एंठिया की अपकामिंग मुवी देवरा को लेकर एक काफी इंटरेस्टिंग ख़बर फैली हुई है जिसके हिसाब से एक और टाला श्रिवा की इस टायरेक्टोरियल मुवी में क्लीरिंग पानेंड आक्रस को एक स्पेशल सॉंग में किया जाने वाला है फीचर लेकिन आक्रस कौन सी होगी इस बात को सस्पेंसी रखा गया है लेकिन खबर ऐसी है कि एक बड़ा कॉलाबोरेशन होने वाला है साउथ के ए आर रह्मान कहे जाने वाले अने रुद एक एलेक्रिफाइंड डांस नंबर करने वाली है कंपोस जिसके लिए इस बड़ी हसीना को दिया जाने वाला है अब ये कौन सी आक्रिस है तो हमारे लिए होने वाला है एक बहुत ही बड़ा सूप्राइज लेकिन हमारा बिगस्ट कैस है समान था रुद प्रभुबर जिन्होंने पुष्पा में उ अंटावा गाने से अपने स्पेशल अपेरिल्स दे कर सभी को खायलगर दिया था इस मुवी की लीडिंग री है चान्वी कपूर जो देवरा के साथ करने चारी अपना साउथ इंडेस्ट्री में डेबियू और साथी सैफ अली खान इस मुवी के में विलेन होने वाले हैं जो इससे पहले आजे देवबन की सूपर हिट मुवी तानहा जी अनसंग वॉरियर के भी में विलेन थे और काफी अच्छा करेदार भी उन्होंने प्ले किया था कौर्दाला शिवा साउथ के जाने माने रारिक्टर हैं लेकर उनकी लास्ट मुवी अच्छारे लोगों का दिल जीतने में नाकाम्याब रही और उसके बाद उन्होंने देवरा की स्टोरी के कई महीनों तक काम किया और जब उन्होंने एंटिया की साथ कुलाब किया तब से इस मुवी को लेकर सबकी उमीदे बहुत ही हाई है और लोग एंटियार को ट्रिपल र के बाद एक बार फिर से बड़े परदे पर देखने के लिए काफी ज्यादा एकसाइड़ है एंटिया काम काई आयसृलेटिया जाने वाला है एक अबांड की उन्होंने प्रजाती रहती है इस आयलें को मात्र भूमी बानते हैं और इसके लिए पनी जान भी रे सकते हैं मूवी एक इज एक नए तरह की मूवी है जो हमें हमें MysARाने इके बूह पर्सूष्टर में इसमूंदर म कभी कभी होसने को यह समझ नहीं आता कि उसे अपनी हदे बार नहीं करनी चाहिए जुनियर एंटी आर और कुड़ताला शुबाद जिन्होंने सबसे पहले चंटा कैराज में साथ काम किया था एक बार पर से प्यान इंडिया प्रोजेक्ट देवरा के लिए साथ आए हैं लेक असल में देवरा का मतलब है छूटा मुटा देवता या किसी प्रकार के देवता का मंदर तो फल्म में सब एंटी आर को एक देवता के रुपे पूस्ते वे दिखेंगे देवरा ड्रिबल र के आक्शन सीन के तर्ड शिकाव कर रहा है जिससे ये मर्च अवर्ट प्रोजेक द्वारा एक कॉंट्रेक्ट में हासल कर लिए गया है जो लोग इस कॉंट्रेक्ट के बारे में जानते हैं वो इसके बड़े अमाउंट के कारण सब्मे में है नेट्विक्स ने देवरा के लिए हिंदी सहित सभी भाशाओं के स्ट्रेमिंग अधिकार खरीद लिये हैं जिस अपनी अपनी परंपरा रहन सहन और खानपान है जिसके लिए ये हमिशे चर्चा में रहते हैं दुनिया में रहने वाली आदिवासी परजातियां आज भी हजारों साल पुरारी परंपराओं का पालन करती हैं ये जंजातियां जिन जंगलों में रहती हैं उन पर इनका स्थित है जहां पर हजारों साल कुराना कबिला मौजूद है अंडमान निकोबार वे नौर संटिनल आइलांग स्थित है बताया जाता है कि वहां जाने वाला कभी लौटकर नहीं आया वहां के सिर्फ एक ही तो तस्वीर देखने को मिली है क्योंकि वहां की कोई तस्वीर मौ यह पूरा छेतर आता है निकरिटो समुदाय के लोग यहां पर रहते हैं बाहारी लोगों को यहां पर रहने वाले आदिवासी अपना दुश्मन बानते हैं एंटियार की देवरा इसी मिस्टेरियस इंडियन कोस्टल आइलाइन की स्टोडी पर बेस्ट है देवरा के लिए पिलहाल एंटियार एक रशिंग आक्शन सीक्वेंस की शूटिंग कर रहे हैं जिसे समुंदर और तुपानों के बीच में फिलमाया जा रहा है जिसे हैदराबाद में एक स्पेशली क्रियेट किया गए सी सेट पर शूट किया जा रहा है जिसमें ये शार्क से दो-दो हाथ करती वे नजर आएंगे इससे पहले भी बोट रुपलार में शेट के साथ शूटिंग कर चुके हैं देवरा की रुलीस की तारीक 5 अपरल 2024 है तो दोस्तों पिलहाल आप हमें ये बदाए कि आप इस परम के लिए कि इतने एक साथी वीडियो अची रगी हो तो वीडियो को करना मत भूलिएगा आज के लिए वस उतना ही मैं फ्रगदी मिलूंगी आपसे नेक्स वीडियो में सेफ रहिए मुस्कुराते रहिए वर्ग अभी होस्ने को ये समझ नहीं आता कि उसे अपनी हदे बार नहीं करनी चाहिए श्रिबल आर के साथ एक इतिहासिक ब्लॉग बोस्टर देनी के बाद फान्स यूनिर एंटिया की फर्टीत मुवी का पी सब्री से इंतिजार करें हैं देवरा नाम की ये मुवी एक पान हिद्या मुवी है और इसे भारी बजट पर बनाया गया है अब इसके बारे में हमें जो लीटिस्ट अपडीट मिली है वो ये है कि कुल बजट का एक बड़ा हिस्सा वी एफिक्स पर खर्च किया चाहेगा और ये मुवी के बजट का 33 पॉसंट है कौदारा श्रिवा दुआरा निर्देशित की मुवी ज्रान्मी कपोर की तेगो रेव्यू और उनकी और एंटिया के वीच पहली बार कुलाग का प्रतिक है क्योंकि आग्दा एक महा काव्य ब्लॉग बॉस्ट और ट्रिपल आर की बार नए सिरे से आ रही है तो उम्मीदे बहुत अधिक है और निर्माता सभी उम्मीदों पर खरा उतरना चाहते है एसे स्राजर मॉली निर्देशित मोवी की तच और ये भी धेर सारे हाई आप्टीन आक्शन सीन से भरपूर होगी तॉलिवुट की रिपूट के अनुसार देवरा ने निर्माता ये सुरिशित तरने में कोई कसर नहीं छोड़े है कि उनका प्रोडेक्ट टॉप लेवल का हो पता चलाओ है कि सब भी आक्शन सीक्वेंच शूट करीए गए और अब सारा कॉंटेंट वीएफिक्स टीम को भ सबसे महेंगे प्रोजेक्स में से एक बनाता है तो हिसाब न रहाज रहे तो मुवी के बजट का 30% हिस्सा वीएफिक्स पर खर्श होगा जहां शेड की साथ मुकाबरा था दीन धंटी समय में एससरा रा मॉली नी रामायान महाभारत फीडम दोसी रियालिटी वोशन और इ जूनिर एंटीयार थे सारे जंगली जानवरों के साथ फिरंगयों पर हमला करते हैं इसी सीन का एक वीएफिक्स वीडियो सोशल मीडिया पर वाइनल हुआ था मुवी के इस सीन में देखा जा सकता था कि तेंदुए को फैक्ट पे नजर आ रहे हैं यही नहीं मुवी के सीन के अलावा देवरा सैफ एली खान की तेलगू डेवियू है वो भी का निर्मान युवा सुधा आर्ट्स और एंटिया आर्ट्स वारा किया गया है और नंद मुरी का लियान राम द्वारा प्रस्तूत किया गया है संगीत अनेरो द्रविचंडे द्वारा रच्चते यह 5 ए श्रबल रार के साथ एक इतिहासिक ब्लॉग बोस्टर देनी के बाद फान्स यूनिर एंटिया की फार्टीत मुवी का पी सब्री से इंदिजार कर रहे हैं देवरा नाम कि यह मुवी एक पान हिट्या मुवी है और इसे भारी बजट पर बनाया गया है अब इसके बारे में हमें जो लीटिस्ट अप्टीट मिनी है वो यह है कि कुल बजट का एक बड़ा हिस्सा वी एट्विक्स पर खर्च किया जाएगा और यह मुवी के बजट का 33 पॉसंट है कौर्दारा श्रिवा दुआरा निर्देशित की मुवी जान्मी कपोर की तेल को देविव और उनकी और एंडिया के बीच पहले बार कुलाग का प्रतिक है क्योंकि आग्दा एक महा काव्य ब्लॉक्पॉस्ट और ट्रिपल आर की बार नए सिरे से आ रही है तो उमीदे बहुत अधिक है और निर्माता सभी उमीदों पर खराओ दरना चाती है एसे स्राजर मॉली निर्देशित मूवी की तच और ये भी धेर सारे हाई ओप्टेन आक्शन सीन से भरपूर होगी तो हॉलिवट की रिपूर्ट के नसार देवरा ने निर्माता ये सुरिशित तरने में कोई कसर नहीं छोड़ है कि उनका प्रोडेक्ट टॉप लेवल का ह पता चलाओ है कि सब भी आक्शन सीक्वेंच शूट करिए गए है और अब सारा कॉंटेंट वी एफएक्स टीम को भीज दिया गया है जो हॉलिवट से है पूरे बजट में से लंभख 50 करोर रुपई कथे तोर पर वीएफिक्स पर खर्श किये जाएंगे जो बहुत ही बड में जहां शीर की साथ मुकाब्रा था दीन धंटी समय में एससरा जा मॉली नी रामायन महाभारत फ्रीडम दोसी रियालिटी वोशन और इंदन फ्रीडम फाइटर के साथ इंट्रस्टिंग वी एफिक्स भी भर दिये जूनिर एंटी आर और रामचरन की मोवी ट्रिपल आर यही नहीं मोवी के सीन में देखा चाह सकता है कि जूनिर एंटी आर बाग से बच रहे हैं लेकिन वी एफिक्स में वो अकेली नजर आ दे इस तरह मोवी के इस सबसे शांदार सीन को बहुती सायून पेन की साथ फिलमाया गया इस वीच रानवी कपूर के अलावा देवरा स जैफली खान की तेलगू डेविव है वोवी का निर्मान युवा सुधा आर्ट्स और एंटिया आर्ट्स वारा किया गया है और नंद मुरी का लियान राम द्वारा प्रस्तूत किया गया है संगीत अनिरो द्रविचंदे द्वारा रच्चते ये 5 एप्रिल दोहजार ट्र कि उसे अपनी हादे बार नहीं करनी चाहिए पर फिल्म देवरा की टीम ने उनका एक पोस्टर रिलीज कर उन्हें गिफ्ट दिया है जिसमें हम उन्हें भायरा नाम के कैरक्ट्र में देख सकते हैं वैसे आदी पुरुष के बाद उनका ये मेक ओवर अच्छा लग रहा है पर उमीद है कि आदी पुरुष की तरह इस परवो टोलर्स को बिल्कुल भी पसंद ना आए दरसल सैफ इस फिल्म में विलिन बनते नजर आने वाले हैं इसलिए कह रहे हैं कि इस बार तो सैफ सीफ रहें वैसे साउथ फिल्मों में डार्क थीम काफी ज्याद अस्तुमाल होती है जैसे के जी अफो पुष्पा हो या फिर अपकमिंग फिल्म कांग हुआ हो जो हमें एक अलग दौर में लेकर जाती है इस फिल्म के कहानी हमें फॉरस्ट बैंक ड्रॉप के आसपास घूमती हुई नजर आएगी जिसमें जूनियर एंटियार के दो शेट्स दिखाई देंगे और उनका मिशन होगा फॉरस्ट म बार में बात की जाए ना तो उन्होंने इससे पहले अपनी वेब सीरीज तांडाव में भी नेगेटिव केरेक्टर किया था जो अपनी पॉलिटिकल पावर के कारण खतरनाक पॉलिटीशन है और जिसकी जिन्देगी में भरे हुए है हजारों सीक्रेट्स पर उसके काफी ज्यादा पसंड किया गया क्योंकि उनके कैरेक्टर को जस्टिस देने में वह काम्याब रहे तो वहीं ओमकारा और फिल्म लाल कप्तार में उनका नेवर सीन बिफॉर अन्दास देखने को मिला तो कहीं ना कहीं नेगेटिव शीर्ट को निभाने का सेहफ का रिकॉर् पुरुष को छोड़ कर क्योंकि केरेक्टर लिखे भी ऐसे थे जिसमें वो फिट बैट सकें तो फिर देवरा में भी उनके केरेक्टर को इसी तरह से प्रजेंट किया जाएगा ऐसी उमीद रखी जा सकती है वैसे इस फिल्म का सकसिस जूनियर एंटियार की वज़स से लगबगते हैं पर फिल्म के डिरेक्टर कोर्टाला शिवा के लिए ये किसी चैलेंज से कम नहीं है वो इसलिए क्योंकि उनकी आखरी फिल्म आचारे जो चिरन जीवी और राम चरन के साथ बनाए गई थी उसमें उन्होंने कुछ खास कमाल नहीं दिखाया तो कोर्टाला शिवा के लिए ये एक जबर्दस कमबाक होना चाहिए वैसे सैफली खान को कोई फर्क नहीं पड़ता पर अब अगर कुलाबरेशन करी लिया है तो तारीफ बटोर कर ही बॉलिवुड में वापस आ जाए इतना तो हम कही सकते हैं और हमारी जानवी कपूर वो पीछे कैसे रह सकती है ये श्री देवी की बेटी जरूर है पर उनके अंदर वो जनून जजबा काफी कम दिखाए देता है लोगों का अटेंशन खीचने में वो अब भी भी कामयाब नहीं हो पाई श्री देवी ने अपनी कुछी फिल्मों से सावित कर दिया पर प्रकाश राज वो भी फिल्म का हिस्सा है जो एक मंजे हुए खिलाडी है तो बागी किसी का पता नहीं पर एंटियार और प्रकाश की जूड़ी फिल्म को उपर ला सकती है वैसे अलो अरजन की बेटी आरहा को भी ओफर दिया गया था और वो फिल्म में क्यामियो करेंगी ऐसी अफवा थी पर अब अफवा तो अफवा हो सकती है आगे क्या कह सकते है और हाँ एक बहुत यहम शक्स को तो हम भूली गए जिनका नाम आज गली-गली में घुम रहा है अनि रुद्व रवी चंदर जी जो जवान और जेलर के बाद इस फिल्म का भी हिस्सा बन चुके है वैसे तो फिल्म 5 अपरेल 2024 को रिलीज होगी तो 2024 में एक जबरदस्ट एक्शन त्रिलर फिल्म देखने की ख्वाहिश पूरी हो सकती है तो आपका इस बार में क्या ख्याल है मैं फड़ा फट से बताईए कॉमेंट सेक्शन में कभी-कभी होस्ने को ये समझ नहीं आता कि उसे अपनी हदे बार नहीं करनी चाहिए आर-ार-ार की व्ल्डवाइट सक्सेस के बाद NTR अब एक और ब्लॉगबस्टर की तयारी में लगे होगा है उनकी अपकमिंग प्रम देवरा एक मिस्टीरियस इंडियन कोस्टर आइलाइन की स्टोडी पर बेस्ट है जिसमें उनका साथ दे रही है जानवी कपूर और ये उनका टोलेवुड डेब्यू भी होगा देवरा के लिए पलहाल NTR एक रशिंग आक्शन सिक्वेंस की शूटिंग कर रहे हैं जिसे समुंदर और टूफानों के बीच फिलमाया जा रहा है जिसे हदरबाद में इस पेश्टली क्रियेट किये गए सी सिटबप पर शूट किया रहा है इस अक्शन सीक्वेंस में काफी सारे स्टर्न्स और विज्वत एपहक्स कर इस्तेमाल किया रहा है अब देखने वाली बात ये होगी कि क्या VFX का जाधा इस्तेमाल एक सीवेस्ट फिल्म का रियालिस्टिक एसेंस बनाए रखता है या पर नहीं साथी इसे यह मालूम चल रहा है कि देवरा के एक्षन के लिए NTR और फिल्म की टीम जीजान लगा कर काम कर रही है साथी NTR इस बात का भी खयाल रख रहे हैं कि स्टंट की हर एक सिंगल डीटेल हॉलिवुड तिम अच्छे से कंपोस्ट करें और विज्वल एफेक्स के काम में भी इंवल्व रहे हैं ताकि वो इस पूरी प्रसेट को समझ सके और इसे रिशेप करने में भी मदद कर सके बिसिकली हम यह कह सकते हैं कि NTR पूरा खयाल रख रहे हैं कि आदिकुरुष के विएफेक्स के साथ जो हुआ वो उनकी देवरा के साथ ना हो और यह बात उन्होंने प्रभास की भूल से सिखी है NTR के इन्वॉल्मेंट फिर्म को नेक्स लेवल पर ले जाएगी हूँ और साथ ही वो फिर्म के डारेक्टर कुरताला शिवा के साथ भी स्क्रिप्स और सीन्स पर डीपली प्रेंवर्शेशन कर पूरी फिर्म की प्रोसेस में इन्वॉल्व को रहे हैं NTR का ऐसा डेडिकेशन देख हमें बॉलवॉड के किंखान की जरूर यादाती है जो हमेशा से ही अपने डेडिकेशन और इंवॉल्मेंट के लिए जाने जाते हैं उस पर से तुम यह कही सकते है कि देवरा एक इमोशनल फिल्म होगी साथी इस फिल्म में ऐसे लोगों की कहानी दिखाई जाने वाली है जो बहादू है और उनकी लिए कोई खुदा नहीं है और वो अपनी लैंग को ही अपनी मा समझते हैं और उनके इस लैंग पर जब मुतिवत आएगी तब वो खुद देव बनकर उसका सामना करेंगी जो फिल्म का टाइडल देवरा डिसक्राइड कर रहा है साथी RRR के बाद ये NDR का पहला प्रोजेक्ट है और इसलिए उनके ग्लोबर और इंडियन फैन्स को उनसे कई उमीदे हैं और शायद इसी वज़ा से वो अपनी स्वं को अच्छे से दुनिया के सामने प्रदन करना चाहते हैं और फैन्स को डेडिकेट करना चाहते हैं तो क्या आप एक्साइटेड है स्वं के लिए हमें कॉमेंस में ज़रूर बताएं साथी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक उशर करना चाहते है प्रिम देवरा के लिए किस लुक में नजर आए जूनियर इंटियार किस शक्स का हाथ है उनके मेक ओवर के पीछे हेलो फ्रेंज मैं शूती और आप देख रहे हैं आपका अपना पेवरेट चैनल बॉलिग वेंड स्टूडियो जूनियर इंटियार जिन्हें प्यार से तारण भी कहा जाता है वो अपती फिल्म जेवरा को लेकर काफी सुर्ख्या बटोर रहे है वैसे इस फिल्म का अगला बिपोर सीन एक्शन सीक्विंस होने वाला है वैसे जूनियर एंटियार देए के स्पेशल वीडियो भी शेयर किया था जिसमें वो फिल्म को लेकर अपनी इमोशनल जर्णी बता रहे थे अब ये सब तो हैं और एंटियार ने इतना गजब कभी कोवर किया है आप देखते ह रह जाएंगे एक अनोखा हेर स्टाइल और बियर्ड लुक के साथ एंटियार ने सब को घायल कर दिया है सोशल मेडिया पर और ऊपर से आखों पर काला जश्माओं क्या बात है पर इसके पीछे है को इसके पीछे है सेलिब्रिटी हेर स्टाइलिस आलिम हकीम अब इंता ना ने बरसाद की है लाइस और कॉमेंट्स की क्योंकि ये तो होना ही था है न इस फिल्म में इनकी यार के साथ साथ हमें जानवी कपूर भी नजर आने वाली है फिल्म को डारेक्ट कर रहे है कोरा ताला शिवा और म्यूजिक कंपोजर रहे है निरुद्रवी चंदर जिनका म् कभी दूम बचा रहा है फिल्म जवान के जरिये वैसे देवरा रिलीज होने में अब 250 सिन बाकी है क्योंकि ये फिल्म पांच अप्रेल को रिलीज होगी तो अब मेकोवर से हमें काम चिलाना पड़ेगा तो आप बेपना फट्स जाई और एंटियार के स्लुक पर अपना र कुछ नहीं आता कि उसे अपनी हदे बार नहीं करनी चाहिए आर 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 की वर्ल्डवाइट सक्सेस के बाद एंटियार अभी कॉर्ड ब्लॉक बस्कर की तैयारी में लगे हो रहे हैं उनकी अपकमिंग प्ल्म देवरा एक मिस्टीरियस इंडियन कोस्टर आइलाइन के स्ट कर रहे हैं जिसे समुंदर और टूफानों के बीच फिल्माया जा रहा है जिसे हैदराबाद में स्पेश्टली क्रियेट किये गए सी सिटप पर शूट किया रहा है इस अक्शन सीक्वेंस में काफी सारे स्टन्स और विज्वत एफेक्स कर इस्तेमाल किया जा रहा है अब देखने वाली बात यह होगी कि क्या विएफेक्स का जादा इस्तेमाल एक सी बेस्ट फिल्म का रियालिस्टिक एसेंस बनाए रखता है या पर नहीं साथी इसे यह मालूम चल रहा है कि देवरा के एक्शन के लिए NTR और फिल्म की टीम जी जान लगा कर काम कर रही है साथी कि NTR इस बात का भी खयाल रख रहे है कि स्टंट की हर एक सिंगल डीटेल हॉलिवूड तेम अच्छे से कंपोस्ट करें और विज्वल एफेक्स के काम में भी इंवॉल्व रहे हैं ताकि वो इस पूरी प्रसेट को समझ सके और इसे रीशेप करने में भी मदब कर सके बेसि NTR के इंवॉल्मेंट फिर्म को नेक्स लेवल पर ले जाएगी और साथी वो पर्म के डारेक्टर कुरताला शिवा के साथ भी स्क्रिप्स और सीन्स पर डीपली प्रेंवर्शेशन कर पूरी फिर्म की प्रोसेस में इंवॉल्व रहे हैं NTR का ऐसा डेडिकेशन देख हमें बॉलवोड के किंखान की जरूर यादाती है जो हमेशा से ही अपनी डेडिकेशन और इंवॉल्मेंट के लिए जाने जाते हैं उस पर से तुम यह कही सकते है कि देवरा एक इमोशनल फिल्म होगी साथी इस फिल्म में ऐसे लोगों की कहानी दिखाई जाने वाली है जो बहादू है और उनकी लिए कोई खुदा नहीं है और वो अपनी लैंड को ही अपनी मा समझते हैं और उनके इस लैंड पर जब मुतिवत आएगी तब वो खुद देव बनकर उसका सामना करेंगी जो फिल्म का टाइडल देवरा डिस्क्राइब कर रहा है साथी RRR के बाद ये NDR का पहला प्रोजेक्ट है और इसलिए उनके ग्लोबर और इंडियन फैंस को उनसे कई उम्मीद है और शायद इसी वज़ा से वो अपनी स्क्राइब को अच्छे से दुनिया के सामने प्रसंट करना चाहते हैं और फैंस को डेडिकेट करना चाहते हैं तो क्या आप एक्साइटेड है इस्क्राइब के लिए हमें कॉमेंस में तरूर बताए साथी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक उशर करना मत बहुँआ अमिनेता जूनियर इंटियार ने बहुत प्रतिक्षित महानकृती देवरा के अगले शिडूल की शूटिंग शुरू कर दी है जिसमें एक intense water sequence शामिन है और इसे हैदराबाद में ही फिल्म आए जाएगा अभी हाली में हैदराबाद में फिल्म का action से बरपूर शेडूर पूरा करने के बाद निर्माता अब एक और महतुपूर सीक्विंस फिल्माने के लिए विल्कुल तयार है सोशल मेडिया पर इसके गोशना करते हुए फिल्म के आधिकारिक सोशल मेडिया हैंडल ने ट्वीट किया कि बड़े पैमाने पर सीक्विंस को करने के लिए एक छोटे से ब्रेक और कुछ रिहासर के बाद हम आज से देवरा के सिक पर वापस आ गये हैं सेवरा में इस वाटर सीक्विंस में एंटिया शार्प से दो दो हांस करते हैं दिखेंगे इस से पहले उन्होंने अपने फिल्म आरारार में शेर के साथ पंगा लिया था लगता है एंटियार को अपनी जान जरा भी प्यारी नहीं है ब्लाखबस्टर के रूप में सफन और 2014 की तबसे बड़ी फिल्मों में से एक देवरा ने दर्शकों की उम्मीदे वाफ्तों में उची कर दी है फिल्म के प्रमुक हिस्सों में से एक होने की उमीद है इस सीक्विंस का खुछ ऐसा होने की उमीद है जिसे दर्शकों ने जूनियर एंटियार का प्रदर्शन पहने कभी नहीं देखा होगा जो इसे फांस के लिए और अधिक रोवान चन बना सकता है एक हाई बजट फिल्द देवराफ, कोरा काला शिव द्वारा निरदेशित, युवा सुधा आर्ट्स और एंटियार आर्ट्स द्वारा निर्वित और नंदा मुरी कल्यार राम द्वारा प्रसूत किया गया है फिल्म का संगीत अनिरुद्ध रवी चंदर ने दिया है जिनोंने जवां में भी म्यूजिंग दिया है और आर रतना विलू सिनेमेटरो ग्राफ पर है इसके साथ केजी अफ जैसी सूपर हिट मूवी बनाने वाले प्रशांद नी के साथ जूनियर एंटियार काम करेंगे अगर वर्ट फ्रेंट ही बात करें तो जूनियर एंटियार वोर्ट्टू में रितिक रोशन के साथ दो-दो हाथ करते हुए नजर आएंगे कहा दो रहा है कि इस फिल्म को ब्रह्मास्त्र फिल्म के डारेक्टर अयान उखर जी डारेक्ट करेंगे जिसमें रितिक रोशन के साथ ये पहली बार स्क्रीन शेयर करेंगे देवरों में जानवी कपूर और सैफली खान भी प्रबुक भूमी काओं में हैं ये फिल्म जानवी कपूर की तेलकु सिनेमा में पहने फिल्म है ये फिल्म पांच अपरेल दोहजार चौपिस को रिलीज होगी तो आपको इस फिल्म का कितना इंतिजार है विफड़ा फट से पर लॉंच किया जाएगा अब एक नया खिलाड़ी मैदान पर उतरने की तयारी कर ला है जिसने अल्वेडी एक पैन इंडिया मूवी का हिस्सा बनकर इंडिया को आसकर दिना था समझदार को इशारा काफी है मैं बात कर रही हूं जूनियर एंटियार की जूनियर एंटिय में बड़े बड़े एंटर्स पैन इंडिया गेम का हिस्सा बन चुके है और बहुत सारों रिकॉर्ड्स पना रहे हैं जब मैंने आर आर देखी तो जूनियर एंटियार की हिंदी डबिंग मेरे लिए एक बड़ा सप्राइस था क्योंकि उनके हिंदी डालोग्स बहुत पो और इमोशनलेस टालोग डिलिवरी ओडियंस को इससे कनेक्ट होने में दिक्कत में हैसूस हुई यही कारण है कि जूनियर एंटियार को एडवांटेच मिला और उन्होंने आर आर के माधियम से सभी को यह दिखा दिया था कि चाहे तेलुकों हो या हिंदी वो दोनों ही भा पर आधारी तो इसी कारण से मुझे लगता है कि जूनियर एंटियार सबसे बड़े पैन इंडियल सूपर स्टार है और आगे भी अपना ये टाग बनाए रखेंगे क्योंकि वो खुद हिंदी में अपने डालोग्स डब करते हैं बाकि तेलुकों के स्टार्स चाहनू और चुन हो या फिर प्रभास दोनों का हिंदी में तमांध काफी कमजोर है हमें उन दोनों के रियल वॉइस सुनने को नहीं मिलती इस पर आपका क्या कहना है कॉमेंट सेक्षन में जरूर बताएं कब आएगी एंटियार 30 क्या है एंटियार 30 को लेकर खास अपडेट क्यूं है फैन्स एक्साइटेड गोस्तों साउस सूपरस्टार जुनियर एंटियार इन दोनों अपनी आने वाले फिल्म एंटियार 30 को लेकर सूनकियों में बने हुए है अभिनीता कुनताला शिबा के स साथ यह फिल्म कर रहे हैं जिसे अस्थाई रूप से एंटियार 30 का नान दिया गया है अभिनीता कि यह मज अविडिट पैन इंडिया फिल्म है जब से इस फिल्म का एलान हुआ है तब से फैन्स इसके अपडेट के लिए का फिल्म के नाम और फॉस्ट रूप से जुड़ सोशल मीडिया पर जारी कर सकते हैं हबर है कि एंटियार फिल्म के फर्स्ट लुक पोस्टर में खतनाक अंदाज में नजर आएंगे हालाकि इस बारे में आदिकारिक पूस्टी नहीं की गई है फैन्स को फिल्म में जूनियर एंटियार का डबल रोल देखने को गल सकता है फिल्म में अभिनेता दोहरी भूमिका में नजर आएंगे जो एक पिताव और पुत्र की होगी फिल्म की कहानी एक मच्छवारे समुदाई की जीवन पर आधारित होगी जब समुदाई पर ड़क्यातों और माक्याओं का खतरा होगा तब एंटियार शक्तिशाली वेक्ति क तौर पर अपनी समुदाई की रक्षा करेंगे फिल्म का निर्देशन कुरताला शिवा कर रहे हैं जनता गैरास के ब्लॉकबस्टर होने के बाद ये एंटियार और शिवा की दूसरी फिल्म होगी जिसमें की वो एक साथ काम करने वाले हैं एंटियार 30 5 अप्रेल 2024 को रिली सब्सक्राइब और लिखान भी नज़र आने वाले हैं दोस्तों आर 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 की दंदार सबलता के बाद अब जूनियर एंटियार इस फिल्म के जरीए फैंस को दल जीतने के लिए एक बार फिर से आ रहे हैं ये एक अखिल भारतिय फिल्म होगी यानि कि ये देश भर में तम उन्होंने कहा कि प्रोजेक्ट बनेगा जरूर लेकिन इसमें समय लगेगा एंटिया ठटी को पिछले साल के आखरी में अनौंस किया गया था जब से फिल्म की आधिकारिक घोशना होई है अभी से फैंस इसकी लीड आक्ट्रेस और विलन की किताब को लेकर काफी जादा ए साथी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा आज के लिए बस इतना ही मैं फ्रगती मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में सेफ रही है क्या होगी प्रम की कहानी क्यों आजकर सभी पर्मों के प़ॉल्स लूक में दिखाया जाता है डाक्नेस दोस्तों जब से रॉकी बहाई वैलन्स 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 बोलकर चले गए है ना तब से जितने भी राइटर और डारेक्टर है ना सभी के माइंड में सर वयाशी डायलोग रिपीट मोड में चल रहा है क्योंकि अभी आने वाली हर इंडियन मुवीज और उनके फॉर्स्ट लूप पोस्टर को देख लेजिए आनिमल हो जवान हो लियो हो उश्पाटू हो सालार हो और अब देवरा इस स सब पहले से प्लान किया हुआ था और यह है कि आजकल हर मुवी का पोस्टर यहीं देखने को मिलता है जहां नायक कोई ना कोई बड़ा हतियार खंजर तलवार या फिस साथ दिखाई देता है और उसकी चारों तरफ बहुत सारी लाश्य दिखाई देती है यह लाश्य वाल तो फिर प्रॉब्लम किस बात की है इसे लिए ऐसी और फिल्म बनाते रहो हम ओडियंस देखते रहेंगे हा तो और क्या आर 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 के बाद जुनिर एंटियार की अगली फिल्म एंटियार 30 का फॉस्ट लुक पोस्टर कुस दिनों पहले रिलीस हुआ है जिसके अंदर हमें इसका टाइटल और रिलीस डेट देखने को मलता है तो इसका टाइटल है देवरा अब जिसको भी नहीं मालूम है उन्हें हम बता देते कि देवरा का मतलब होता है फिर ऑफ गॉस्टर ने भी देवरा को फिर ऑफ गॉड बोलकर इनका इंट्रॉक्षन दिया गया है ये मु कि इसके बारे में जाबादान कोई तो मेरे पास भी नहीं है क्योंकि अभी बस इसका पोस्टर निकला है लेकिन डार्क्टर के इंडवी उप अगर हम देखे ना तो इतना तो जरूर मालूम चल रहा है कि इस फिल्म का कहानी जो होने वाला है वो भारत के एक ऐसी भूली भू आ भूमी में स्थापिद किया गया है जहांकि लोग देफताओं से भी नहीं डरते और ना ही मनने से डर्ते हैं तो फिर यह किस चीसे रदते हैं वो सकता है कि देवरा गौड ऑफ फीर से डरते हो क्योदकि डार्क्टर सहाब के बयान से तो ऐसा ही लग रहा है लेकिन यहां सवाल आता है क्यों कैसे इन सब का जवाब हमें मोवी देखने पर ही मिल पाएगा हाँ अगर डारेक्टर के इंटर्व्यू को अगर आप देखना चाहते होना तो आप यूट्यूब पर सर्च करके देख सकते हैं हाँ तो अब मौस से ना डढ़ने वाले किसी देपता से ना ड देख लिजिए वर्स्ट नुग वर्च भोक्श में देखली जीए या पर सके टाइटल में देख लिजिए हर जगह हमें यही दो चीज़े को मिल रही है टाइटल में भी हम देख सकते हैं कि हतियार जिप पूरा टाइटल बना है और समुंदर का संके देने के लिए इसमें में देखने के बाद अब हमें उन्हें इस लूंगी कंचा के साथ हंजर पकड़ता हुआ भोगा देवरा क्यरक्टर में देखने वाले हैं और इसके लिए मैं तो काफी एक्साइड़ हूं और आप वैसे भी पाइलेट्स ऑफ केरबियन जैक स्पैरों को काफी टाइम हो गया ह है देखे तो समुदर वाली action sequence का बहुत यादा रहा था अब ये कमी देवरापूरा करेगा इसलिए मैं तो काफी खोश हूं तो आप बताइए कि आपको क्या लगता है क्या फोगी स्टूरी आप अपनी राया में कॉमेंट्स में बता सकते हैं साथी वीडियो अची लगी ह तो वीडियो को लाइक और शेल करना मत भूलिएगा आज के लिए बस इतना ही मैं फ्रोगिती मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में सेफ रहिए मुस्क्त आते रहिए बाव बाई कहा स्पोर्ट करा गया जानवी को कैसा था जानवी का अलग स्टाइल क्या कहा फैन्स ने जानवी को लेकर जानवी कपूर बULL would की सबसे पॉपिलर अक्रस से एक है उनकी सोशल मीडिया पर भी जवरदस्थ फैन फालोविग ए जानवी कपूर अक्सर अपनी stylish look को लेकर social media पर चर्चा में बनी रहती है वो अपने fashion choice से लोगों का ध्यान अपनी ओर खींचती नजर आती है हाले में ये actress Mumbai airport पर spot हुई है इस दरान ये actress summer outfit में काफी fresh और fashionable लग रही थी लेकिन इस बार actress के outfit से ज्यादा उनके तक्ये ने social media users का ध्यान खींचा है बता दे कि जानवी पहली बार south में debut करने जा रही है वो junior NTR के साथ देवरा फिल्म में lead actress के रोल में नजर आएंगी एरपूर्ट से जानवी का ये वीडियो सामने आने के बाद से social media users अलग अलग तरहा के comments लिख रहे है एक user comment करते हो लिखता है तक्या लेकर कहा जा रही हो तो वहीं दूसरे user लिखते हैं हाँ तक्या जरूरी है और ये सुन्दर dress अन्य कई users ने भी actress की dress और look की जम कर तारीव की है और एक दूने तो ये तक कहा कि देवरा फिल्म की shooting से परिशान जानवी आपको बता दे कि इस फिल्म के लिए उनके fans फिल्म का बेसबरी से इंतजार कर रही है जानवी कपूर अक्सर अपने stylish looks के चलते चर्चा में बनी रहती है पर इस बार उनका fans को अलग ही अंदास देखने को मिला अगर work front पर बात करें तो इन दिनों जानवी कपूर काफी वियस्त चल रही है ये actress back to back कई फिल्मों में नजर आने वाली है बात करें जानवी की फि इसके अलावा अगर इंदी फिल्मों की बात करें तो जानवी कपूर Mr. and Mrs. Mahi में नजर आने वाली है इस फिल्म में जानवी कपूर के साथ राजकुमार राव मुख्य भूमिका में नजर आने वाले है जानवी और राजकुमार पहली बार बड़े पर साथ नजर आने वाल है कि वो कितना उंदा एक्टर है और हमारे इंडस्ट्री के कि खान तो इस चीज के लिए बहुत ही फेमस है शारु खान को डायलोग बोलने की जरूरत नहीं पड़ती है वो बस अपनी आखों से और फेस एक्स्पेशन की मदद से ही हमेशा बहुत ही अच्छी आक्टिंग क सानों बाद उनकी टीम जीती हूँ इतने मस्ट एक्सप्रेशन सुनों ने दिये थे अब जब उनकी फिर्म डंकी आने वाली है तो ये कहा जा रहा है कि क्योंकि ये इमोशन पर बेस्ट एक कहानी होने वाली है और ये दोनों ही जॉनस शारुक के प्लस पॉइंट्स हैं तो इसलिए इस बार दंकी मूवी शारुक की सबसे बेस्ट भूवी साबित होने वाली है ड़ारुक का ये कहना है कि ये मूवी अपने घर वापस लोट रहे लोगों की कहानी है तो इमोशन होना तो तία ही है, साथ ही ने आपको ये बताया गया है कि किस तरीके से इस बार शारु निकल कर सामने आ रही है और इसी के बीच अब शारुक खान ने जब चार साल बात कमबैक किया है तो उनकी पठान को जो रिस्पॉंस मिला है यह देखकर यह पूरा तय है कि इस बार उनकी आने वाली हर मुवी को काफी अच्छा रिस्पॉंस मिलने वाला है साथ ही लोग डंक इस बात कि थी और तभी से वहां के लोगों को इसे जानने की दिल्चस्पी है हमने आपको बताया था कि किस तरीके से इस फिल्म में इंग्रेशन की कहानी को दिखाया जाने वाला है तो अब क्यूंकि इस मुवी में खूब सारा एमोशन भरा हुआ होगा तो इसलिए के बीच में बहुत ही बड़ी जंग छिड़ी हुई थी वहीं डंकी की आसानी से डियो एंटर्टेन्मेंट ने खरीद लिये हैं जिया दोस्तों जियो स्टूडियोस को मिल चुके हैं इस मूवी के राइस और यह पता तब चला था जब जियो स्टूडियोस ने अपनी हंड अब बास जफर और बहुत सरे ऐसे डिरेक्टर के साथ टाइप कर लिया है जिनकी मूवी अब इन ही के प्लाटफॉर्म पर दिखाए जाएगी तो अब नेट्फिक्स और अमेजान प्राइम को टक कर देने के लिए इंडिया का OTT प्लाटफॉर्म बहुत ही अच्छे तरीक को सबस्क्राइब कीज़े और मुझे अपनी होस्ट पंखुरी को इजाज़त दीजे नमस्कार और इन दिनों साफ अपनी अफकमिंग फ्ल्म आदी पुरुष को लेकर चल्चा में है इस फिल्म में वह लंकेश की भुमिका में नजर आने वाले हैं बेग बजट बनने वाले इस फिल्म में साफने अपने लंकेश से कृँर्दार से एक NTR के सामने नज़र आएंगे यानि वो वलंग का किरदार निभाते हुए नज़र आएंगे इस फिल्म में इन दोनों के अलावा जानवी कपूर भी नज़र आएंगी जो उनकी पहली साउथ मुवी को ही यानि कि वो इस फिल्म से साउथ में डेब्यू करने वाली है सैप फर् किरदारों से प्रयोग करने से पीछे नहीं है उन्होंने अपने करियर में अलग-अलग तरह की परफॉर्मेंस से लोगों का ध्यान अपनी ओर खीचा है एक्टर अक्सर इस तरह की पिल्म में करते हैं इसका थीम कुछ अलग और हटकर हो दस साल पहले फिल्म वो गोवा करियर की इस फिल्म में उन्होंने बूरिस नाम का किरदार निभाया था जो जॉंबी हंटर होता है बता दे कहा ये भी जा रहा है कि वो देवरा फिल्म में भी कुछ अलग करने की सोच रहे हैं वो क्या होगा ये अभी तक किसी को पता नहीं है हलाकि राज नीदी मूरू और कृष्णा डीके के निर्देशन ने बनी गो गोवा गॉन फिल्म में अपने रोल को लेकर सैफ उस दोयान जितना एक्साइटेड थे उतने ही कन्फ्यूज थे फिल्म के डारेक्टर ने बॉलिवुड हंगामा को दिये अपने इंटर्व्यू में बताया था कि उन्होंने फिल्म की कहानी जानने और जॉंबी के बारे में पता लगने पर बहुत से कलाकारों से बात की लेकिन सभी ने इसे प्रिजेक्ट कर दिया था जब सैफ अलिखान को गोगोवागॉन की स्टोरी बताई गई तो उन्होंने कहा था कि ये बिवकूफी है लेकिन मैं इसे करना चाहता हूं साल 2013 में आई इस फिल्म को दशकों का भरपूर प्यार मिला था फिल्म की कहानी के साथ साथ सैफ की कौमेटी और एक्शन दोनों को ही काफी पसंद किया गया था गोगोवागॉन 19 करोड के बज़ने बनी थी और ये फिल्म बॉक्स ओपस पर हिट साबित हो थी गोगोवागॉन सैफ अली खान के करियर के साथ ही उनाल खेमू, पूजा गुप्ता, वीर्दाज और आनंतिवारी की करियर को भी एक नई दिशा मिलेती ये उनके करियर की बेस्ट फिल्मों में से एक है, अब देखना ये होगा कि अब देवरा फिल्म हिट होती है या फिर नहीं दोस्तो आप इस फिल्म के लिए कितने एकसाइटेड है बताईए हमें कॉमेंट सेक्षन में, साथी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा आज के लिए बस इतना ही, मैं प्रोगेती मिलूंगी आपसे नेक्ष वीडियो में, सेफ रहिए, मुस्कुराती रहिए, बाव बाई क्या एक्सपरिमेंट्स करते रहते हैं सैफ? क्या हो सकता है खास देवरा फिल्म में? सैफ ने किस फिल्म में निभाया चालेंजिंग किर्दार? दोस्तों, इन दिनों सैफ अपनी अपकमिंग फिल्म आदी पुरुष को लेकर चर्चा में हैं इस फिल्म में वो लंकेश की भूमिका में नजर आने वाले हैं बेक बज़ट बनने वाले इस फिल्म में सैफ ने अपने लंकेश किरदार से एक experiment किया है इस तरह किरदार सैफ पहली बार निभा रहे हैं पैंस भी उनको इस अफ्तार में देखने के लिए बेश सबरी से इंतिजार कर रहे हैं वैसे ये पहली बाट नहीं है जब सैफ ने कुछ अलग हट कर करने की ठानी है और साथी साथ वो अपनी अगली फंद देवरा की तयारी भी कर रहे हैं जुसमें वो जुनियर एंटी-ार के सामने नज़र आएंगे यानि वो वलंका करदार निभाते हुए नज़र आएंगे इस फिल्म में इन दोलों के अलावा जानवी कपूर भी नज़र आएंगी जो उनकी पहली साथ मुवी होगी यानि कि वो इस फिल्म से साउथ में डेव्यू करने वाली है, सैफ फिल्म इंडस्टी के जाने माने अभीनेता है, वो अपने फिल्मों और किर्दारों से फ्रयोग करने से पीछे नहीं हचे, उन्होंने अपने करियर में अलग-अलग तरह की परफॉर्मेंस से लोगों का ध् किर्दार निभाया था, तिसले भालने के लिए पहले कई अपनिताओं ने हाथ खड़े कर दिये थे, ये भारत की पहली जॉम्बी फिल्म होने के साथ ही सैफ अलिक खान के करियर की बेस्ट फिल्म भी थी, इस फिल्म में उन्होंने बूरिस नाम का किर्दार निभाया था जो जॉंबी हंटर होता है बता दे कहा ये भी जा रहा है कि वो देवरा फिल्म में भी कुछ अलग करने की सोच रहे हैं वो क्या होगा ये अभी तक किसी को पता नहीं है हलाकि राज नीदी मूरू और कृष्णा डीके के निर्देशन बनी गो गोवा गॉन फिल्म में अपने रोल को लेकर सैफ उस दोयान जितना एक्साइटेड थे उतने ही कन्फ्यूज थे फिल्म के डारेक्टर ने बॉलिवुड हंगामा को दिये अपने इंटर्व्यू में बताया था कि उन्होंने फिल्म की कहानी जानने और जॉंबी के बारे में पता लगने पर बहुत से कलाकारों से बात की लेकिन सभी ने इसे रिजेक्ट कर दिया था जब सैफ अलिखान को गो गोवागॉन की स्टोरी बताई गई तो उन्होंने कहा था कि ये बिवकूफी है लेकिन मैं इसे करना चाहता हूं साल 2013 में आई इस फिल्म को दशकों का भरपूर प्यार मिला था फिल्म की कहानी के साथ साथ सैफ की कॉमेटी और आक्शन दोनों को ही काफी पसंद किया गया था गोवागॉन 19 करोड के बज़ने बनी थी और ये फिल्म बॉक्स ओफस पर हिट साबित हो थी गोगोवागॉन सैफ अली खान के करियर के साथ ही उनाल खेमू, पूजा गुपता, वीरदाज और आनंतिवारी की करियर को भी एक नई दिशामले थी ये उनके करियर की पेस्ट फिल्मों में से एक है, अब देखना ये होगा कि अब देवरा फिल्म हिट होती है या फिर नहीं दोज़ तो आप इसकन के लिए कितने एकसाइटेड है बताइए हमें कॉमेंट सेक्षन में, साथी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा आज के लिए बस इतना ही मैं प्रुगती मिलूंगी आप से नेक्ष वीडियो में सेफ रहिए, मुस्कुराती रहिए, बाब बाई पर 1200 करोड रुपे से अधिकी कमाई के साथ साथ औसकर भी जीता है, वो अगली बार डारेक्टर कोर्टाला शिवा की देवरा और प्रशांथ नील की NTR 31 में नजर आएंगे, लेकिन अब यहां हम उनके अब तक के सफर के बारे में जानते हैं, जूनियर NTR 17 साल के थे जब उन्होंने अपने करियर की शुरुवात निन्नू चूडालानी के साथ की थी, बाइस साल बाद वो भारतिय सिनिमा के सबसे बड़े ब्लॉक बस्टर RRR में से एक का हिस्सा है, जिसके दुनियां भर में चर्चा हो रही है, फिल्म निन्नू चूडालानी वियर प्रताप वारा निम्रित थी, इस से पहले NTR बाला रामाइड में चाइल्ड आर्टिस्ट के तौर पर नजर आये थे, जूनियर NTR और ऐसे स्वाजा मॉली ने पहली बार स्टूटेंट नमबर वन के लिए सहयोग किया था, इसके बाद NTR के करियर में गर्मी और ठंडक बढ़ गई, तब तक वो तेलुकू सिनिमा के सबसे बड़े स्टार्ड में से एक बन चुके थे, जूनियर NTR का करियर हमेशा उतार चड़ाव भरा रहा है, वो एक ये दो असफलताओं के साथ वॉक्स ओफिस पर हिट होने की हमेशा कोशिश करते हैं, देवरा का मोशन पोस्टर अभी आउट हो गया है, बात अगर उनके परसनल लाइफ भी करें, तो जूनियर NTR को अपने परिवार के साथ समय बताना बहुत पसंद है, उन्होंने 5 मई 2011 को लक्षमी से शादी की और उनके दो बच्चे हैं, जिनके नाम नंदा मूरी अभे राम और नंदा मूरी भार्गव है जब वो शूटिंग नहीं कर रहे होते तो NTR अपने परिवार के साथ आराम करते नजर आते हैं, अब वो देवरा में नजर आने वाले हैं, जिसकी तयारी लगभग पूरी हो चुकी है, बस अब इस मूवी के सीन शूट होना बाकी रह गए है, तो दोस्तो आपका क्या कहना है, इस फिल्म के बारे में हमें जरूर बताएं. इस फिल्म में देखने के लिए बेस्तबरी से इंतिजार कर रहे हैं, वैसे ये पहली बार नहीं है, जब साथ ने कुछ अलग हटकर करने की ठानी है, और साथी साथ वो अपनी अगली पर देवरा की तयारी भी कर रहे हैं, जिसमें वो जूनियर एंटियार के सामने नजर आ इस फिल्म में इन दोलों के अलावा जानवी कपूल भी नजर आएंगी, जो उनकी पहली साथ मुवी हो ही, यानि कि वो इस फिल्म से साथ में डेब्यू करने वाली है, साथ फिल्म इंडस्टी के जाने माने अभीनेता है, वो अपने फिल्मों और किरदारों से फ्रयोग कर करने से पीछे नहीं हते, उन्होंने अपने करियर में अलग-अलग तरह की परफॉर्मेंस से लोगों का ध्यान अपनी ओर खीचा है, एक्टर अक्सर इस तरह की फिल्म में करते हैं, इसका थीम कुछ अलग और हटकर हो, दस साल पहले फिल्म वो गोवा गॉन में भी सैप न उन्होंने वोरिस नाम का किरदार निभाया था, जो जॉंबी हंटर होता है, बता दे कहा ये भी जा रहा है कि वो देवरा फिल्म में भी कुछ अलग करने की सोच रहे हैं, वो क्या होगा ये अभी तक किसी को पता नहीं है, हलाकि राज नीदी मुरू और कृष्णा डीके क निदेशन ने बनी, गो गोवा गॉन फिल्म में अपने रोल को लेकर सैफ उस दोयान जितना एक्साइटेड थे उतने ही कनफ्यूज थे, उन्हों के डारेक्टर ने बॉलिवुड हंगामा को दिये, अपने इंटर्व्यू में बताया था कि उन्होंने फिल्म की कहानी जान 2013 में आई इस फिल्म को दशकों का भरपूर प्यार मिला था, फिल्म की कहानी के साथ साथ सैफ की कॉमेटी और एक्शन दोनों को ही काफी पसंद किया गया था, गो गोवा गॉन 19 करोड के बज़ने बनी थी और ये फिल्म बॉक्स ओफस पर हिट साबित हो थी, गो गोवा ग कि अब देवरा फिल्म हिट होती है या फिर नहीं, लोज तो आप इसकन के लिए कितने एक्साइटेड है, बताइए हमें कॉमेंट सेक्षन में, साथी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, आज के लिए बस इतना ही, मैं आप सूपरस्टार जूनियर एंटियार किसी अलग पहचान के महताज नहीं है, हाली में जूनियर एंटियार की ब्लॉग बस्टर फिल्म आर आरार के सूपर हिट सॉंग नाटू नाटू ने ओसकर का खिताब जीता है, उसके चाहने वाले की कोई कमी नहीं है, जूनियर एंटिय सबसे घेड लिया जिसका एक वीडियो वारल हो रहे वीडियो में जूनियर एंटियार को सफेद कपड़े पहने और अपनी टीम के साथ शताबदी समारों में जाते हुए देखा जा सकता है फैन्स की भीड ने उन्हें देखा और सूपरस्टार की एक जलक पाने के लिए दोड़ पड़े देखती देखते भीड बड़ी हो गई और जूनियर एंटियार के लिए चलने तक की जगा नहीं वची जैसे पैसे करके एंटियार ने भीड को पार किया भीड ने सोशल मीडिय यूजर को नाराज कर दिया कई लोगों ने वीडियो पर कॉमेंट किया और प्रशंसकों को उनके व्यभार के लिए फटकार लगाई बता दें वो फिल्म देवरा में नजर आएंगे 20 माई को दिगज एक्टर दमदार राजनिता और आंत्रप्रदेश के पूर्व मुख्य मंत्री नंद कुमारी तारक रामा राओ का शताबदी समारो मनाया गया रजनी कांत और चंदर बाबु नाइडू से लेकर राजनिती और सिनिमा जगत के लोग इस समारो में शामिल हुए थे ऐसे में जूनियर एंटियार का ना आना हर किसी को चौंकारा था 20 माई को ही जूनियर एंटियार का जनम दिन था ऐसे में उनका समारो से दूर रहना सभी को खटक रहा था देवरा फिल्म की कहानी को लेकर काफी दिनों से तेज चर्चा है हाला कि अभी तक फिल्म को लेकर कहानी का फुलासा नहीं किया गया है लेकिन बताया जा रहा है कि फिल्म की कहानी वार हीरो की है फिल्म के पोस्टर में जूनियर एंटियार का लुक काफी जाधा पसंद आ रहा है और 70 साथ फिल्म का पोस्टर भी 19 को रिलीज हो गया था जूनियर एंटियार के साथ फिल्म में हमें सेफ अलिखान और जान विकपूर मुख्य के रदारों में नज़र आने वाले है हाला कि आपको बता दे कि दोनों आक्टर्स का लुक और रोल के बारे में अभी तक कोई खुलासा नहीं किया गया है हाली में जूनियर एंटियार भारत समेथ पूरी दुनिया में चाय रहे अब देखना यह होगा कि यह सिल्म आरारार की तरह सफल होती है या फिर धेर हो जाएगी फ्लोर पर तो दोस्तों इस पर आप क्या हुआ था जानवी के शुरुवाती दिनों में क्या होगी दीवरा फिल्म की कहानी क्या है जानवी की फीस बीते कुछ सालों से कम ही बॉलिवुट फिल्म में बॉक्स ऑफिस पर अपना कमाल दिखा पा रही है बॉलिवुट की कंजोर कहानिया कहे या फिर लोगों का रुज्जान इन दनों बॉलिवुट के सितारे कुछ ठीक नहीं चल रहे इसके ठीक उल्टा साउथ इंडस्ट्री की फिल्म में ना केवल भारत बलकि पूरी दुनिया में कमाल कर रही है फिल्म की कहानी को लेकर काफी दिनों से तेजच चरचा है अलाकि अभी तक फिल्म को लेकर कहानी का खुलासा नहीं किया गया है लेकिन बताया जा रहा है कि की कहानी वार हीरो की है फिल्म के पोस्टर में जूनियर NTR का लुख काफी पसंद आ रहा है फिल्म को लेकर पहले ही कहा गया था कि निस मई को पोस्टर रिलीज कर दिया जाएगा जूनियर NTR के साथ फिल्म में हमें सैफ अलिखान और जानवी कपूर को मुख्य किरदारों के लिए कास्ट किया गया है हाला कि दोनों आक्टर्स का लुक और रोल के बारे में अभी तक कोई खुलासा नहीं किया गया है हाली में जूनियर NTR भारत समेत पूरी दुनिया में चाय रहे NTR के फिल्म आर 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 ने ओसकर में अवोर्ड जीत कर इतिहास रच दिया अब जूनियर NTR भी ग्लोबल स्टार बन गए NTR की फिल्म में पहले से ही काफी पसंद की जा रही थी अब जल्दी NTR फिर से अक्शन में नजर आने वाले है दर्शकों को फिल्म का बेस अबरी से इंतिजार है फिल्म को लेकर काफी बस बना हुआ है वही फिल्म का पहला पोस्टर सोशल मीडिया पर जम कर वारल हो रहा है NTR के फैंस में पोस्टर को अपने अकाउंट्स पर शेर किया है शीरी देवी की बेटी जानवी कपूर को शुरुआती दिनों में काफी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ा था कई बार कहा गया है कि उन्हें स्थापित करने के लिए पिता बोनी कपूर ही हर फिल्म में पैसा लगा रहे है इन सब बातों ने जानवी को खासा परिशान किया लेकिन उन्होंने अपने काम पर फोकस रखा इस फिल्म में जानवी कपूर को भी लीड रोल में कास्ट किया गया है साथी फिल्म के लिए शुब कामनाई भी दी है जल्दी फिल्म की रिलीस डेट भी खोशित कर दी जाएगी बीदे कई समय से जानवी कपूर साउथ की दुनिया में कदम रखना चाहा रही थी लेकिन बात नहीं बन रही थी फिर जानवी के हाथ जूनियर एंटियार की मेगा बजट मुवी हाथ लगी अब इसके लिए वो बहुत मेहनत कर रही है फीस की बात करें तो जानवी को पहले साउथ मुवी के लिए शुधा कपूर के बराबर अमाउंट मिल रहा है की मोहताज नहीं है उन्होंने फिल्मों में हिंदी मुवी धड़क से डेब्यू किया था इसके बात से वो अभी तक कई वेब सीरीज और फिल्मों में काम कर चुकी है इन दिनों वो बॉलिवुट के कई प्रोजेक्ट में बिजी है ऐसे में अब वो जल्दी तेलुगू डेब्यू भी करने जा रही है इसके लिए एक्ट्रिस काफी एकसाइटेड है बता दे कि जान भी जल्दी जूनियर एंटियार के साथ देवरा फिल्म में नजर आने वाली है जिसकी रिलीज डेट अब सामने आ चुकी है कि 5 एप्रिल 2024 को ये फिल्म रिलीज होगी अब इस फिल्म के कुछ सीन्स बाकी रह गए हैं जो अभी शूट हो रहे हैं हाली में इस फिल्म का पोस्टर भी कुछ समय पहले रिलीज करा गया था जिसमें जूनियर NTR का लुक बहुत ही ज़ादा कूल दिखरा था जो उनके फैंस को बहुत पसंद आया था जानवी ने हाली में टॉलिवुड में एंट्री करने को लेकर कहा है कि वो हिंदी के बाद तेलगू में काम करने के लिए एक्साइटिड है उन्होंने मीडिया कॉन्फरेंस में भी कहा कि उन्होंने डारेक्टर कूर्ताला सिवा को कई बार मेसेज किया वो मूवी की शूटिंग के दिन गिन गिन कर गुजार रही थी जानवी कहती है कि वो हर दिन जूनियर एंटियार के साथ काम करने के लिए भगवान से प्रार्थना करती थी एक्टरेस ने कहा कि उनका बरसों से देखा हुआ सपना पूरा हो रहा है कि वो जूनियर एंटियार के साथ काम कर रही है जूनियर NTR और जानवी की फिल्म का निर्माण पैन इंदिया की तरज पर किया जा रहा है मूवी को 5 एप्रिल को लॉंच किया जाएगा खबरों में ये भी कहा जा रहा है कि आक्ट्रेस को डारेक्टर को टाला शिवा के कई प्रोजेक्ट्स में बतौर लीड अक्ट्रेस साइन किया गया है इसके साथ जानवी को लेकर एक और खबर इंटरनेट पर खूब चाही हुई है रिपोर्ट्स की माने तो बताया जा रहा है कि आक्ट्रेस एक हिंदी फिल्म के लिए 3 करोड़ पचास रुपे चार्च करती है जबकि वो तेलुगू फिल्म के लिए सिर्फ 5 करोड़ रुपे चार्च करती है देवरा जानवी की साउथ की पहली फिल्म है और वो इसके लिए काफी एकसाइटेड है ये उनकी पहली पैन इंडिया फिल्म है इसी के चलते ऐसा कहा जा रहा है कि फिल्म की शूटिंग 20 मार्च से शुरू कर दी गई थी एक्टरेज इसके लिए अपना एक फोटो शूट भी करवा चुकी है देवरा से जानवी कपूर का फर्स्ट लुक पोस्टर भी जारी कर दिया गया है इसे उनके जन्म दिन के मौके पर शियर किया था इसमें उनका अंदाज फैन्स को काफी पसंद आया और उनके लुक ने लोगों को उन्हें जूनिर एंटियार के साथ स्क्रीन शेयर करते हुए देखने के लिए उच्छाहित कर दिया है तो दोस्तों इस पर आपका क्या क्या आई खास अप्टेट देवरा से किसके हातों सौंपा जाएगा वी एफेक्स क्या सेफ ने ले लिया अपना नाम पीछे साथ सूपस्टार जूनिर एंटियार और वॉलिवूट एक्ट्रेस जान विकपूर की फिल्म देवरा रिलीज से पहले ही लगातार सुर्ख्यों में बनी हुई है एक और चीज जहां फिल्मेकर्ज में पहले अक्शन डारेक्टर केनी बेट्स को फिल्म में शामिल करने की गोशना की थी तो वहीं अब फेमस वी एफेक्स उपरवाइजर ड्रेट मिनिच की भी इस प्रोजेक्ट से जूरने के क्यास लगाय जा रहे है ड्रेट मिनिच एक फेमस वी एफेक्स अक्शन प्रोजेक्ट्स पर काम किया है बता दे कि देवरा के जरीए वो पहली बार भारतिय फिल्म में काम करेंगे ब्रेट मिनिच को लेकर प्रोडक्शन हाउस यवासुधा आर्ट के ट्विटर अकाउंट पर एक तस्वीर शियर की गई है जिसमें फिल्म डारेक्टर कोर्ताला शिवा ब्रेट मिनिच के साथ बातचीत करते हुए नजर आ रहे है फिल्म देवरा को फिल्म डारेक्टर और स्क्रीन राइटर कोर्ताला शिवा डारेक्ट कर रहे है वासुधा आर्ट द्वारा निम्रत इस फिल्म का बजट लगभग तीन सो करोड बताया जा रहा है ये फिल्म मतेलुभू समेत हिंदी, कन्नड और मल्यालम जैसी कई लांगविजज में रिलीज की जाएगी जानकारी के मताबिक फिल्म को 5th April 2024 को सिनिमा घर्म में रिलीज किया जाएगा पिछले महीने खबर थी कि सैफ अली खान को जूनियर एंटियार की फिल्म में विलन का रोल दिया है उन्होंने ये रोल स्विकार कर लिया है लेकिन अचानक अब सैख की तरफ से आई खबरे कह रही हैं कि उन्होंने खुद को फिल्म से अलग कर लिया है पहले फिल्म में जानवी कपूर की एंट्री हुई थी और इसके बाद सैफ के नाम की घोशना हुई थी देवरा को हिंदी में भी डप करके रिलीज किया जाएगा नगर सैफ के हटने से प्रजेक्ट को जटका लगा है अब देखना है कि उनकी जगा किसी साउथ के आक्टर को लिया जाएगा या फिर कोई दूसरा बॉलिवोड स्टार आएगा फिल्हाल ये साफ नहीं है कि सैफ ने इस प्रस्ता को अर्स्विकार क्यों किया माना यहीं जा रहा है कि रोल सुनने के बाद सैफ अपनी भूमिका से संतुष्ट नहीं होंगे अलाकि कुछ सूत्रों का ये भी कहना है कि फिल्म की शूटिंग स्केडियूल से इसके अनुसार एजजेस्ट नहीं हो पारी है पैसे सैफ अली खान के पास इस समय आधिपूरुष्ट यहसी पैन इंडिया फिल्म है जुसमें वो महावली रावन की भूमिका निभा रहे हैं रामारण की कहानी पर अधारित इस फिल्म में साउथ के स्टार प्रभास और बॉलिवूज आक्ट्रेस कृती सैनन लीड रोल में नजर आने वाली है तो दोस्तों विल आपका क्या है नया अपडेट एंटियार 30 को लेकर कब आएगी एंटियार 30 फिल्म क्यों बड़ी सैफ की मुश्किले साउथ फिल्म इंडस्ट्री के आक्टर जूनियर एंटियार ने बीते कुछ टाइम पहले अपने सोशल मीडिया काउंट पर विडियो शूर करकर बताया था क्यूंक अफिल सैफ अलिखान ने फिल्म की कास्ट को जॉइन किया है और जूनियर एंटियार के साथ फिल्म की शूर्टिंग शूरू कर दी है इसके साथ ही फिल्म की रिलीज डेट भी सामने आ गई है फिल्म ट्रेड एनलिस्ट तरन आदर्श ने अपने ट्विटर हैंडल पर फिल्म एंटियार 30 को लेकर अपडेट दिया है त्वीट के मुताबिक जूनियर एंटियार की फिल्म की कास्ट में सैफ अलिखान शामिल हो गए है और कुछ दिनों पहले से ही फिल्म की शूरू कर करदी है तरन आदर्श ने तो दो तस्वीरे भीशर की हैं जुसमें सैफ अलिखान के साथ जूनियर एंटियार और फिल्म डारेक्टर कोर्ताला शिवा भी नजर आ रही है इसके साथ ही बताया जा रहा है कि फिल्म एंटियार 30 5 अप्रिल 2024 को रिलीज होने वाली है जूनियर एंटियार के साथ फिल्म एंटियार के अलावा डारेक्टर ओम राउत की फिल्म आदिपुरुष में काम करते दिखाये जाने वाले हैं फिल्हाल इस फिल्म को लेकर काफी हंगामा हो रहा है यह फिल्म 16 जून 2023 को सिनेमा घरों में रिलीज होने वाली है वहीं और ताला शिवा के डारेक्शन में बनने वाली फिल्म एंटियार 30 से जानवी कपूल साउथ फिल्म इंडस्ट्री में डेब्यू करने वाली है बता दे सैफ अली खान मुश्किलों में फस्ते नजर आ रहे हैं दरसल 11 साल पहले सैफ अली खान ने ताच होटेल के एक पीट की घटना के 11 साल बाद इसकी सुनवाई अगले महीने से शुरू होने की संभावना है एडिशनल चीफ मेट्रोपॉलिटन मेजिस्ट्रेट ने 24 टेपल को सैफ अली खान और उनके दो दोस्तों शकील और बिलाल के खिलाफ आरोप तैय किये है पोट ने इस मामले में बयान दर्ज कराने के लिए गवाहों को भी पेश होने के लिए समझारी किये है इस मामले में अगली सुनवाई 15 जून को होगी अब क्या होगा सैफ के साथ ये देखना काफी ज़ादा इंटरस्टिंग होगा तो दोस्तों इस पर आपका क्या कहना है हमें जरूर बताएं अफनी खान और जानवी कपूर की अपकर फिल्म जिससे अभी तक NTR 30 के नाम से बुलाया जा रहा था उसका टाइटल अभी चींज किया गया है और इस फिल्म का टाइटल रखा जाएगा देवारा जिसका तील्गू में मतलब होता है भगवान इस फिल्म में फिशिंग कम् करने वाले हैं उस खाल दिन पर और ये दिन है 20 माई अब आप सोचेंगे कि 20 माई को ऐसा क्या है और ऐसा क्या स्पीशल होने वाला है 20 माई को है जूनियर NTR का जरम निर और इसी खाल दिन टाइटल की ओफीशिर एनाउंसमेंट होगी साथी NTR का फिर्स लुक भी रिवी हो वैसे इस फिल्म को डारेक्ट कर रहे है कुर्टाला सिवा फिल्म की टीम अभी प्रमोशनल कंटेंट पर काम कर रही है जैसे की पोस्टर लोगों जिसे लेकर वो कुछ खास सुप्राइज ओडियंस को देने के लिए हाजर होंगे इसके साथ साथ इस फिल्म में पटोदी प्रिंस अफली खान खलनायाग बनते रज़र आएंगे और अभी तो सैफ और NTR के बीच में एक्शन सीक्वेंस शूट किया जा रहा है ये एक्शन सीक्वेंस लाजवाब तो होगे ही पर इसके पीछे मेहनत होगी हॉलिवूड कोरिग्राफर कीॉलिवूड एक्शन कोरिग्राफर कैनी बेट्स ऐसे लाजवाब सीक्वेंस डिजाइन कर रहे हैं जो देखने के बाद हर कोई हका बक्कर है जाएगा और साथी जबरदस्ट VFX के लिए यूगांदर तमरेडी को चुना गया है अब देखते हैं कि फिल्म जब पांच अप्रे दोजार शोबिस को रिलीज होगी तो क्या कमाल करती है फिलाल के लिए आप बताईए कि आपको इस फिल्म का कितना इतिजार है और जाते जाते इस वा हुआ सैफ अली खान का स्वागत सैफ अली खान किस अंदाज में नजर आएंगे एंटी आर 30 में दोस्तों जूनियर एंटी आर की अपकमिंग पर्म जिसका नाम है एंटी आर 30 उसकी शूटिंग अब शुरू हो चुकी है और इस पर्म से बॉल वुड आक्टर और नवाप क कहलाई जाने वाले सैफ और लिखान भी जुड चुके हैं वैसे सैफ ने पहले पर्म के लिए ना कर दिया था पर अब वो बहुत खुश है पर्म के सेट पर उनका काफी अच्छे दिस्वागत किया गया सेट से एक पिक्चर वारल हो रही है जिसमें हम सैफ और एंटी आर क जबर्दस फेस आप होगा और होगा जबर्दस आक्षन दोस्तों एंटी आर थार्टी में जूरियर एंटी आर के साथ जानवी कपूर भी नजर आएगी जानवी ने भी अपनी शूटिंग शुरू कर लिए है और अब तो सैफ भी फिल्म से जुड गया है तो उनकी भी कुरुष में भी वो विलन बने हैं देखते हैं उनका ये अंदाज ओडियंस को कितना पसंद आता है बैसे एंटी आर थाटी एक पैन इंडिया फिल्म है सावु सूपर स्टार जूनियर एंटी आर की तीसवी फिल्म यानि की एंटी आर थाटी का फैंस के बीच अभी से क्र अधिकारिक तोर पर स्बात की पुस्टी नहीं की गई है आर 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 की दंदार सफलता की बाद अब जूनियर एंटी आर स्पंसर पैंस का दिल जितने के लिए आ रहे हैं ये एक अखिल भारती फिल्म होगी यानि ये देश भर में तमिल तेलकू और अन्य साउत भार्षा स समीथ हिंदी में भी रिलीस होगी तर में बॉलेवड अभी नीतरी जानवी का पूर भी मुख्य फुमी का निभाती नजर आएंगी वहीं अब सैफ अनी खान के भी शामिल होने की उम्मीद है खबर है कि सैफ अनी खान को पहले ही तनकिली साइन कर लिया गया है वर्म के ती अपडेट यह है कि फिल्म में उन्हें जूरियन एंटी आर का डबल रोल देखने को मिल सकता है फिल्म में अभी नीता दोहरी भूमिका में नजर आएंगे जो एक पिता और पुत्र की होगी फिल्म के कहाने एक मच्छवारे समुदाय के जिवन पर आधारित होगी जब माफियाओं का खत्रा होगा तब एंटियार शक्तिशानी व्रिक्ति के तौर पर अपने समुदाय की रख्षा करेंगे फिल्म का निर्देशन कुरादाला शिवा कर रहे हैं जन्ता ग्याराज की ब्लॉकबस्टर होने के बाद यह एंटियार और शिवा की दूसरी पिल्म हो अपकमिंग 30th अपकमिंग फिल्म एंटियार 30 के साथ लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों हम आपको बता दे के इस फिल्म के लीड आक्टर जूनियर एंटियार दरसल कार्थिक आर्यम के सामने फिके पड़ गए दरसल दोस्तों जैसे कि आप सबको पता है कि कार्थिक के फिल्म भूल भलया टू हाल ही में इसे साल यानी की 2022 में रिलीज की गई फिल्म थी और इसी के चलते गाइस के आपको पता है कि इस फिल्म ने रिलीज होने के कुछ दिन बाद ही 200 करण रुबै का बॉक्स ओफिस कलेक्शन कर लिया जो की जूनियर एंटियार के फिल्म टिपल आर से भी कई गुना ज्यारा है यही नहीं इस फिल्म ने और भी कई फिल्म जैसे कि अक्षे कुमार की समराग पृत्विराज को भी काफी पीछे छोड़ दिया इसे के साथ ही मेकस चाते हैं कि फिल्म एंटियार 30 के लिए कोई खसर ना छोड़ी जाए और इसके चलते वो दिन रात एक करके फिल्म के लिए काफी महनत कर रहे हैं बात करें एंटियार 30 की तो यह फिल्म एक रॉमाटिक आक्शन एंटर्टेनर फिल्म होने वाला है इस फिल्म को हिंदी कनादा मललयम तमिल तेलगू भाशाओं में रिलीस किया जाएगा लीड आक्टिस में हो सकती हैं कि आलिया भाट नजर आए उसके अलावा रामा राव जूनियर और मंदावा साई कुमार भी फिल्म में नजर आएंगे और सुनने में ये आया है कि फिल्म की शूटिंग किसी विलेज एरिया में की गई थी क्योंकि फिल्म के कहानी भी विलेज कल्चर पर बेस है और उसके साथ साथ और भी अलग लोकेशन्स में की गई थी बस पोस्ट प्रोडक्शन का काम थोड़ा बहुत रहता है दोस्तों आपको बता दे कि ये फिल्म इसी साल यानि की 2022 में डिसेंबर के मन्त में रिलीज करने के काफी चांसेस है और बात करें फिल्म की स्टार कास्ट की तो फिल्म में एंटी रामा राव जूनियर आलिया भट के अलावा मन्दावा सही कुमार को भी कास्ट किया जाएगा अब दोस्तों इसी के साथ मुझे यानि की आपकी होस्ट और दोस्त को दे दीजे इजाज़त और आपके इस मूवी यानि की NTR30 को लेकर क्या सजेशन्स या फीड़बैक है ये हमें जरूर बताए आपको ये बताओ दे कि NTR30 फिल्म सिल्वर स्क्रीन पर जल रिलीज हो सकती है उम्मीद करते हैं इस फिल्म को देखने के लिए आप सब बहुत एक्साइटेड होंगे साथ ही साथ इन फैक्ट के बारे में जान कर काफी हैरान भी रह जाएंगे दोस्तों आपको हमारे ये वीजियो कैसी लगी हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना डोंट फगट तो लाइक, श्वयर और सब्सक्राइब तो ये योट्यूब चैनल बॉलेगराद स्टूडियो जहां पर हर मूवी अपडेट मिलेगी सब से जाएंगे मैं अनलोगों कितलाश में हूँ मैं के बास कोनिको कुछ नहीं मेरे बास एक लाइन है मुझार बिचा चुए इचे नहीं आठ सब्सक्राइब कहा दे दू एक मेरा मुझार बास एक लाइन आठ सब्सक्राइब